A very warm welcome indeed to all the future company secretaries. This is Dr. Mohit Shaw. I hope you all are doing well and keeping safe at the same time. ये वीडियो अपडेट बहुत इंपॉर्टेंट है for all the CS professional aspirants जो जून 2022 में एग्जाम देने वाले हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो के थ्रू हम आपको कुछ मटेरियल्स प्रोवाइड करेंगे जो आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए बहुत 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 रेलेवेंट है। तो चलिए बात करते हैं उसके बारे में। जैसा कि आप जानते हैं, मल्टी डिसिप्लिन केस स्टडी जो open book examination based subject है, उसके रिगार्डिंग इंस्टीट्यूट ने एक सप्लीमेंट रिलीज किया है फॉर द अपकमिंग एग्जामिनेशन। इस वीडियो अपडेट में हम उसी सप्लीमेंट को डिस्कस करेंगे डिटेल्स में, और उसके अलावा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमने प्रोवाइड किया है supplement for June 2022 of MDCS issued by ICSI, but difference यह है कि मैंने उस मैट में मार्किंग ऑलरेडी कर दी है, यानी इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक अवेलेबल है उसमें जो डॉक्यूमेंट है सप्लीमेंट वाला, उसमें मार्किंग हमने ऑलरेडी कर दी है, तो अलग से आपको मार्किंग करने का रिक्वायरमेंट नहीं है। और उसके अलावा उस सप्लीमेंट का हमने सुपर मास्टर इंडेक्स भी बना दिया है। And guess what, super master index भी ब्लैंक नहीं है, हमने इंडेक्स भी पूरा सप्लीमेंट का बना के आपको प्रोवाइड किया है। यानी सप्लीमेंट में marking already done, extra sections को जो इंसर्ट करना है already done, super master index based on supplement already completed for you. यानी आपको कोई एफर्ट या मेहनत नहीं करनी है, आपको बस ये वीडियो अपडेट देखना है, केस स्टडी के बारे में सुनना है, कहानियां सुननी है और वीडियो के बाद उन सारे केस स्टडीज को, मार्किंग्स को एक बार पढ़ना है। तो यानी आपकी पूरी मेहनत हमने कर दी है, आपको बस ये वीडियो अपडेट देखना है। आगे बढ़ने के पहले अगर आप हमारे चैनल में नए हैं और अभी तक इसको आपने Subscribe नहीं किया है तो देर किस बात की है, डेफिनेटली इस चैनल को Subscribe करें, बिकॉज इससे बेटर कंटेंट आपको और कहीं नहीं मिलेगा। और बोलने का तो रिक्वायरमेंट बिल्कुल नहीं है, पर फिर भी बोल देते हैं, इस वीडियो को भारी मात्रा में अपनी फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, वेरियस ग्रुप्स में शेयर करें, ताकि उनको भी इसका बेनिफिट मिल पाए। तो चलिए वीडियो अपडेट में आगे बढ़ते हैं। तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक ले लीजिए और main document of supplement and index को निकाल कर रेडी कर लें। स्टूडेंट्स को मैं बता दूं कि एग्जामिनेशन में, यानी जो मेन एग्जाम है, ओपन बुक एग्जाम के पेपर में आप हार्ड कॉपी ले जा सकते हैं, सॉफ्ट कॉपी ले जाना पॉसिबल नहीं है एज पर द रूल्स। तो जो लिंक से आप डॉक्यूमेंट ले रहे हैं उसे प्रिंट आउट निकालना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे इस वीडियो अपडेट के साथ।
तो चलिए आते हैं अपने सप्लीमेंट में सबसे पहले चैप्टर के साथ, एंड हम लोग करेंगे सप्लीमेंट का चैप्टर नंबर 2 यानी सिक्योरिटी लॉज। जो जून सप्लीमेंट है उसमें बस एक ही केस स्टडी दिया हुआ है, पर इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये केस स्टडी काफी रेलेवेंट एंड इंपॉर्टेंट है from the upcoming examination point of view. इस केस स्टडी का नाम है श्रुति वोरा, नीरज कुमार अग्रवाल, पार्थिव दलाल एंड आदित्य ओम प्रकाश गग्गर वर्सेस सेबी। अब इस केस स्टडी में हम लोग बात करने वाले हैं व्हाट्सएप मैसेज को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं नॉर्मली डेली लाइफ में हम लोग टाइम टाइम पे व्हाट्सएप में जो मैसेज हमको आता है उसे हम फॉरवर्ड करते हैं अलग-अलग लोगों को और अलग-अलग ग्रुप्स में। ये नॉर्मल हैबिट है लोगों की कि व्हाट्सएप में कोई मैसेज आएगा हम उसको फॉरवर्ड कर देंगे। तो जब भी मुझे कोई मैसेज आता है किसी भी पर्सन से, इसका मतलब क्या है कि I am not the originator of that message. What do you mean by that I am not the originator of that message? यानी मैंने वो मैसेज नहीं बनाया है, मुझे किसी और ने दिया था, मैंने बस फॉरवर्ड किया है। इस पर्टिकुलर केस स्टडी में कुछ ऐसा ही हुआ। यहां पर सेबी का इन्वॉल्वमेंट का मतलब है स्टॉक मार्केट इन्वॉल्व हो गया। इन कुछ लोगों ने एक मैसेज फॉरवर्ड किया था regarding the financial results of the company, यानी उस कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट अभी तक पब्लिक डोमेन में नहीं आया है, पर इन लोगों को किसी ने profit, costing, overall ratios message में शेयर किया। यानी इन लोगों की क्या गलती है, इनको किसी ने कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट पब्लिक डिस्क्लोजर के पहले ही किसी ने शेयर कर लिया। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि मैसेज में जो फाइनेंशियल फिगर था, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस था, वो एग्जैक्टली सेम नहीं था। यानी मान लो जब पब्लिक के लिए डिक्लेयर किया गया प्रॉफिट 800 था, तो मैसेज में 755, 775 था। यानी जो गैप है ज्यादा बड़ा नहीं था, थोड़ा ही था, पर सेम नहीं था। इन लोगों को जब फॉरवर्ड मैसेज आया, इन लोगों ने लाइक एनी अदर पर्सन उस मैसेज को फॉरवर्ड कर दिया। जब पब्लिक डिस्क्लोजर हुआ फाइनेंशियल रिजल्ट्स का, तब सेबी ने यह सवाल उठाया कि भैया पब्लिक डिस्क्लोजर आने के पहले ही तुमको पता था कि रिजल्ट क्या होगा, तभी ना तुमने कुछ सिलेक्टेड लोगों को यह मैसेज फॉरवर्ड किया। अगर तुमको पता नहीं था आगे से, तो भैया तुम्हारा जो मैसेज है और जो पब्लिक डिस्क्लोजर का मैसेज है उसमें जो गैप है या डिफरेंस है इतना कम कैसे? तो भैया तुम्हारे पास अनपब्लिश्ड प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन था जिसके बेसिस में तुमने खुद भी ट्रेडिंग किया होगा और अपने आसपास के लोगों को ट्रेडिंग कराया होगा अनड्यू प्रॉफिट बनाने के लिए।
और सेबी ने इन लोगों को व्हाट्सएप मैसेज के बेसिस पे आकर पकड़ लिया कि पब्लिक डिस्क्लोजर होने के पहले ही तुमने व्हाट्सएप में फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का मैसेज सर्कुलेट किया है और जो तुमने व्हाट्सएप पे मैसेज किया है उसमें और जो फाइनल रिजल्ट आया ज्यादा डिफरेंस नहीं है। यानी सेबी को लगता है तुम्हारे पास इंफॉर्मेशन आगे से था और इसी अनपब्लिश्ड प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन के बेसिस में तुमने ट्रेडिंग किया और लोगों को सुझाव दिया कि वो भी ट्रेडिंग करें, तो भैया तुम पे केस होगा। और सेबी ने कोशिश करके उन पे पेनल्टी लगा दिया। जिन लोगों के अगेंस्ट पेनल्टी लगा उन लोगों ने अपील करी। उन्होंने अपील में कहा कि बॉस मैंने ये मैसेज ओरिजिनेट नहीं किया है, I am not the originator of this message, ये मैसेज तो मुझे किसी और ने भेजा था, हमको फॉरवर्ड आया था, मेरी गलती बस इतनी है मैंने इसे फॉरवर्ड कर दिया। ना मेरे पास आगे से इंफॉर्मेशन था उस कंपनी को लेकर, ना मैं किसी को जानता हूं उस कंपनी में, मुझे कुछ आइडिया नहीं था। ये जो व्हाट्सएप मैसेज की सेबी बात कर रहा है वो मुझे फॉरवर्ड आया था, मैंने बस फॉरवर्ड किया। दूसरी बात ये बोली कि भैया जो फाइनल रिजल्ट आया पब्लिक डोमेन में और मेरे मैसेज में डिफरेंस है, भले ही डिफरेंस कम हो पर डिफरेंस तो है ना। अगर मेरे पास एग्जैक्ट खबर होता तो मैं एग्जैक्ट लिख के देता ताकि सामने वाले को मुझ पे और कॉन्फिडेंस आए और मैं ज्यादा कमीशन चार्ज कर पाऊं। मेरे पास तो खबर ही नहीं थी, मुझे तो रैंडम फॉरवर्ड आया। तीसरा पॉइंट ये बोला कि भैया इस कंपनी के अलावा भी मैंने एक और मैसेज फॉरवर्ड किया था। एग्जाम्पल में देखिएगा, एक्सिस बैंक का एग्जाम्पल लिया गया है कि भैया जो मैंने शेयर किया रिगार्डिंग एक्सिस बैंक वो तो सही नहीं हुआ, वो तो पूरा उल्टा था। तो यानी मेरे पास अगर इंफॉर्मेशन होते और मेरी हैबिट होती मैसेज फॉरवर्ड करने की, तो एक्सिस बैंक वाला जो भी खबर था मेरे पास वो भी तो सही होना चाहिए था। वो जो मैंने फॉरवर्ड किया वो भी कहीं से आया था और वो तो गलत निकला ना, तो बस मैंने फॉरवर्ड किया, तुम उसके बेसिस पे मुझ पे इल्जाम लगा दोगे कि मेरे पास अनपब्लिश्ड प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, तो भैया ये तो नहीं चलेगा। अब मेरा सवाल यह है to the future company secretaries, आपको क्या लगता है, क्या इस व्हाट्सएप मैसेज के बेसिस पे जो ओरिजिनेट इन लोगों ने नहीं किया है, जस्ट फॉरवर्ड आया, इन्होंने फॉरवर्ड किया, जस्ट फॉरवर्ड किया और इनका क्लेम है और एविडेंस भी एज सच नहीं है जो इनके अगेंस्ट जाए कि हम लोग तो किसी को नहीं जानते थे, जस्ट फॉरवर्ड मैसेज आया और हमने फॉरवर्ड किया, तो क्या इस बेसिस पे और एक्सिस बैंक वाला जो मैंने लॉजिक दिया उस बेसिस पे इनको छोड़ा जा सकता है या फिर दे आर गिल्टी? बताइए आप, क्या लगता है? टेक फाइव सेकेंड्स टाइम, अपने दिमाग में आंसर सोचो, उसके बाद मैं तुमको बताऊंगा। सोचो सोचो, दिमाग लगाओ कि इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा। डॉक्यूमेंट भी तुम्हारे पास है, मार्किंग्स भी तुम्हारे पास है, इंडेक्स सुपर मास्टर वाला पूरा भरा हुआ तुम्हारे पास है। The right answer is SEBI को गलत ठहराया गया और कहा गया कि सिर्फ इन ग्राउंड्स पे जहां पर इन लोगों ने बस फॉरवर्ड किया है, कोई एविडेंस नहीं है, तुम इन लोगों पे पेनल्टी नहीं लगा सकते। So this was the case of Shruti Vohra and others versus SEBI. और यही एकमात्र केस स्टडी था सिक्योरिटीज लॉस के सप्लीमेंट में, important for the upcoming examination. अब क्या करना है, वीडियो को कर लो पॉज और फटाफट जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वहां पे जाके, जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने मार्किंग करके रखी हुई है और ये सेम मार्किंग आपको भी मैंने प्रोवाइड की है। इन मार्किंग्स को एक बार रीड करें एंड उसके बाद सुपर मास्टर इंडेक्स को देखें। जैसा कि आप देख पा रहे हैं मैंने सुपर मास्टर इंडेक्स ही भर दिया है एंड ये वही चीज दिया हुआ है जो मैंने जस्ट आपके साथ डिस्कस किया। तो जाते जाते यानी वीडियो को पॉज करने के पहले वापस से रिकॉल कर लेते हैं कि इस गिवन केस स्टडी में कुछ लोग थे जिनके पास एक व्हाट्सएप मैसेज आया, यानी फॉरवर्ड आया। इन लोगों ने वो मैसेज नहीं बनाया है। मैसेज में एक कंपनी का फाइनेंशियल रिजल्ट दिया हुआ था जो पब्लिक डोमेन में आना बाकी है, यानी अनपब्लिश्ड इंफॉर्मेशन था ये। जब इन लोगों ने उस मैसेज को फॉरवर्ड किया, उसमें जो रिजल्ट दिया हुआ था, फिगर्स दिया हुआ था, वो फाइनल फिगर यानी जो पब्लिक डोमेन में आया उसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं था। जैसे ही सेबी को इस व्हाट्सएप मैसेज के बारे में पता चला, उन्होंने इन लोगों को पकड़ा और इन लोगों पे पेनल्टी लगा दी कि तुमको हमारे पास अनपब्लिश्ड प्राइस सेंसिटिव इंफॉर्मेशन था जिसके बेसिस पे तुमने ट्रेडिंग करी और बाकी लोगों को कमीशन के लिए फॉरवर्ड किया न्यूज। इन लोगों ने सीधा बोला कि आपने जो पेनल्टी लगाई है वो गलत है, बिकॉज आपका लॉजिक ही गलत है। First of all we are not the originator of the message, हमें फॉरवर्ड आया, हमने फॉरवर्ड किया। नंबर टू, उस कंपनी में हम किसी को नहीं जानते हैं जहां से हमको इंफॉर्मेशन मिल पाए, ऐसा कोई एविडेंस ही नहीं है जो हमारा रिलेशन डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एस्टैब्लिश करे। नंबर थ्री, इस मैसेज के अलावा भी हमने एक दो और कंपनीज के फाइनेंशियल परफॉर्मेंस का एस्टिमेट फॉरवर्ड किया था और अगर ये मैच करता है तो वो भी मैच करना चाहिए था, पर उनमें तो आसपास भी फाइनल फिगर रिलेशन में नहीं आया।
So on the basis of this ground हमारे ऊपर एलिगेशन लगाना गलत है और जो पेनल्टी आपने लगाई है वो भी गलत है, और यही चीज अपील में भी साबित हुई। तो भैया अब क्या करना है, फटाफट वीडियो को करो पॉज एंड एक बार इस केस स्टडी की मार्किंग को पढ़िए और सुपर मास्टर इंडेक्स को रेफर जरूर करिए। चलिए, I believe आप लोगों ने सप्लीमेंट और सुपर मास्टर इंडेक्स से सिक्योरिटीज लॉ का वो वाला केस स्टडी कंप्लीट कर लिया है, यानी पढ़ना हो गया है, समझना हो गया है, मार्किंग एंड अपडेटेड इंडेक्स तो आपको मिल ही गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले चैप्टर की तरफ, that is a chapter of competition law. इस चैप्टर को इस सप्लीमेंट से पढ़ाने के पहले कुछ चीजें मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा। पहले बात करते हैं हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स के बारे में। आपको जो मैंने अपना मेन मैट दिया है उस मेन मैट में काफी सारे केस स्टडीज हैं कंपटीशन लॉ के, यानी icsi के लेटेस्ट मॉड्यूल से भी ज्यादा केस स्टडीज मेरे मैट में हैं। और मैंने आपको बताया था ना, वो सारे केस स्टडीज इंपॉर्टेंट हैं, यानी icsi वाला तो है ही, प्लस जो मैंने दिया है पुराने एडिशन से वो भी रेलेवेंट है for the upcoming examination, because pre test में भी वहां से पूछा गया है, प्लस आपके icsi मॉड्यूल में भी काफी कुछ दिया हुआ है और पुराने एडिशन में दिया गया था, तो उनको करना बिल्कुल ना भूलें, राइट। आगे बढ़ते हैं इस पर्टिकुलर चैप्टर को लेकर। कंपटीशन लॉ के मैक्सिमम केस स्टडीज में हमने क्या देखा था कि हम लोग ज्योग्राफिकल मार्केट चेक करते हैं, प्रोडक्ट डेफिनेशन देखते हैं, फिर देखते हैं उस प्रोडक्ट डेफिनेशन के ज्योग्राफिकल मार्केट में कितने प्लेयर्स प्रेजेंट हैं। अगर नंबर ऑफ प्लेयर्स ज्यादा हैं, मार्केट शेयर ज्यादा है, तो भैया डेफिनेटली डोमिनेंट पोजीशन है और सीसीआई अगेंस्ट में जजमेंट देता है। But if in case number of players कम है, मार्केट शेयर कम है, यानी सिचुएशन ऐसी है कि कंपनी किसी भी पोजीशन में नहीं है डोमिनेट करने के, then in that case CCI straight away says किसी भी तरह का वायलेशन या adverse impact on the competition of the market पे नहीं है। तो this was the basic recalling concepts regarding competition law. तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस पर्टिकुलर सप्लीमेंट के बारे में। सबसे पहला केस स्टडी आता है Eastern Railway Kolkata versus Messrs Chandra Brothers and others. सबसे पहला केस स्टडी है हमारे सप्लीमेंट का। इस पर्टिकुलर केस स्टडी में कोविड नाइनटीन का रेफरेंस दिया हुआ है और ये केस स्टडी में जितने लोग भी हैं, यानी जितने बिजनेस हाउसेज इन्वॉल्व हैं, वो लोग एमएसएमई हैं, यानी micro small and medium enterprises हैं। <coughs> अब इस केस स्टडी में क्या हुआ, ध्यान दीजिएगा।
यहां पर आठ ऑपोजिट पार्टीज, यानी जिनके अगेंस्ट इंफॉर्मेशन दी गई कि भैया ये लोग मार्केट का कंपटीशन एडवर्सली इफेक्ट कर रहे हैं, यानी इन लोगों ने मिलकर आइडेंटिकल प्राइसेस दिए हैं टेंडर में, या फिर इन लोगों ने कार्टेल बनाया है, यानी एक साथ मिलकर ये लोग बाकी मार्केट प्लेयर्स को दबाना चाहते हैं ताकि नेचुरल मार्केट का कंपटीशन खत्म हो जाए। तो आठ लोगों के अगेंस्ट ऐसा केस दर्ज किया गया। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि इस केस स्टडी में ये आठ लोग गिल्टी हैं और इन लोगों ने खुद भी ये बात मानी, यानी यहां पर क्वेश्चन ही नहीं आता है रिगार्डिंग डोमिनेंट पोजीशन का या रिगार्डिंग मार्केट शेयर का। सीधी बात है, आइडेंटिकल प्राइसेस कोट किए हैं, कार्टेल बनाया है ताकि मिलकर मार्केट को दबाया जाए, और ये लोग मानते भी हैं। इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि इनके पास कंपटीशन एक्ट को लेकर लैक ऑफ अवेयरनेस है, यानी इनको पता ही नहीं था कंपटीशन एक्ट में कुछ प्रोविजंस होते हैं, यानी दे वर अनअवेयर। पर और इंपॉर्टेंट बात यह है, इन लोगों ने पूरी तरह से कोऑपरेट किया, किसी भी तरह का प्रॉब्लम क्रिएट करने की कोशिश नहीं करी। यहां तक स्टोरी मैं वापस रिपीट करूंगा, सुनिएगा गौर से। यानी इस केस स्टडी में, यानी पहले case study of competition law में हमने क्या देखा, यहां पर आठ ऐसे लोग हैं या पार्टीज हैं जिन लोगों ने कार्टेलाइजेशन किया, कार्टेल बनाया और एक टेंडर में एप्लीकेशन डाला। टेंडर में एप्लीकेशन जहां डाला, इन लोगों ने सेम प्राइस कोट किया, यानी आइडेंटिकल प्राइस कोट किया, और इन्वेस्टिगेट करने पे पता चला इन आठों की मिली भगत है, इनका कार्टेल बनाया हुआ है, that is the reason why इनका प्राइस भी सेम है, इन्होंने मिलकर जानबूझकर सेम प्राइस कोट किया। इन आठों ने माना इनका कार्टेलाइजेशन है, सो कोई क्वेश्चन नहीं है कि कंपटीशन को सप्रेस किया है कि नहीं किया है। वेरी मच एविडेंट कि कंपटीशन को सप्रेस करने का पूरा अटेम्प्ट था, इन लोगों ने माना भी। और दूसरी इंटरेस्टिंग बात यह है, they were unaware regarding the competition act and the provision, पर इन्होंने कोऑपरेट किया, बड़ी ही मासूमियत के साथ अपने गुनाह को कबूल भी किया और कोऑपरेशन पूरा दिया। यह है स्टोरी यहां तक। अब जब जजमेंट की बारी आई तो सीसीआई ने बोला कि यार इनको पनिशमेंट देना ठीक नहीं होगा, इन पे अगर पेनल्टी लगा दे तो गलत हो जाएगा। समझिएगा बात को, यहां पर सबसे पहली बात यह आती है कि अगर सामने वाला गिल्टी प्रूव हो जाए और पता लग भी जाए कि भैया इन लोगों ने जानबूझकर बदमाशी करी है, कार्टेलाइजेशन किया है, तो ऑब्जेक्ट ऑफ द एक्ट को अचीव करने के लिए यह जरूरी नहीं है कि आपको पेनल्टी लगाना पड़े। अगर इनको फ्यूचर में ये करने से रोका जा सकता है या इनकी गारंटी ली जा सकती है कि फ्यूचर में ऐसा नहीं करेंगे, तो ये अश्योरिटी भी ऑब्जेक्टिव ऑफ द एक्ट को अचीव करने में मदद करती है। इस पर्टिकुलर केस में जज ने एक बात बोली कि देखो बॉस, कोविड नाइनटीन के ब्रेकआउट के बाद काफी सारे एमएसएमईज को फाइनेंशियल लॉसेज हुए हैं, they were unable to recover from the losses, business ठीक चल नहीं रहा है, बिजनेस ग्रो नहीं कर रहा है and they are struggling a lot. और ये आठों लोग भी साइज में बहुत छोटे हैं, ज्यादा बड़ा टर्नओवर नहीं है, ज्यादा स्टाफ नहीं है और बिजनेस भी इनका स्ट्रगल कर रहा है। अगर ऐसे पोजीशन में मैं इन पे अगर कोई पेनल्टी लगा दूं, इन पे मैं पनिशमेंट लगा दूं, तो ये लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे। ऐसा हो भी सकता है कि ये लोग दम तोड़ दें, यानी बिजनेस बंद हो जाए। तो keeping everything in mind, their cooperation, their ignorance about the act, their self analysis and realization and the situation of COVID nineteen and MSME ecosystem, हम लोग समझते हैं पनिशमेंट नहीं देना चाहिए, पेनल्टी नहीं लगानी चाहिए, खाली वार्निंग दे देते हैं कि फ्यूचर में ऐसा मत करना। This was the case of Eastern Railway Kolkata versus Messrs Chandra Brothers and others. तो अब आप जानते हैं ना क्या करना है, समझना हो चुका है, आइडिया लग गया है। वीडियो को करिए पॉज एंड फटाफट इस केस स्टडी को मेरे दिए हुए डॉक्यूमेंट से रीड करें एंड इंडेक्स को रेफर करें। चलिए, I believe आप लोगों ने वीडियो पॉज करने के बाद इस पर्टिकुलर केस स्टडी को पढ़ लिया होगा। तो चलते हैं अब अगली केस स्टडी में। एंड इस केस स्टडी का नाम है alleged anti-competitive conduct by Maruti Suzuki India Limited in implementing discount control policy vis-a-vis dealer. ये सेकंड केस स्टडी है आपके जून सप्लीमेंट का, released by ICSI under the chapter of competition law. फटाफट आइए इस केस स्टडी में। इस केस स्टडी में जो इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं वो हैं discount control policy, intra brand competition, obstruction for consumers to avail the benefit. ध्यान दीजिएगा, discount control policy, intra brand competition, obstruction for consumers to avail the benefit. अब इस केस स्टडी में क्या हुआ, सुनिएगा गौर से।
मारुति सुजुकी ने, जो एक गाड़ी बनाने वाली कंपनी है, उन्होंने एक रीजन में, यानी नॉट एंटायर इंडिया बट एक रीजन में रेस्ट्रिक्शंस लगाए और उनके जितने डीलर्स हैं उनको बोला कि भैया मेरी बात गौर से सुनना, गड़बड़ करोगे तो पेनल्टी लगा देंगे। डीलर ने बोला बोलिए क्या बोल रहे हैं, तो कंपनी ने बोला कि भैया अपनी मनमानी करना बंद करो, मैं तुमको एक डिस्काउंट का लिमिट दे दूंगा, तुम उससे ज्यादा डिस्काउंट नहीं दे पाओगे, या फिर मैं एक रेंज सेट कर दूंगा, तुम उसी रेंज का डिस्काउंट दोगे। अगर तुम उससे ज्यादा डिस्काउंट देते हो तो भैया तुम पे एक्शन लिया जाएगा, तुम पे पेनल्टी ली जाएगी। और यहां से टर्म आता है, इसके बारे में मैंने आपको बताया, डिस्काउंट कंट्रोल पॉलिसी। यानी कंपनी ने अपने डीलर को एक स्पेसिफिक रीजन में बोल दिया कि भैया डिस्काउंट इससे ज्यादा नहीं दोगे, मैंने लिमिट सेट कर दिया है, मैंने रेंज बता दिया है, इससे ज्यादा अगर डिस्काउंट दिया तो भैया तुम्हारे पे एक्शन लेंगे। ये बात देखकर सारे डीलर्स परेशान हो गए कि यार ये क्या मजाक है, आप तो गजब काम करते हैं, अगर आपने डिस्काउंट का रेंज फिक्स कर दिया तो हम मार्केट में कंपटीशन कैसे करेंगे, आपने तो रेंज फिक्स कर दिया है, यानी ऑलमोस्ट सारे डीलर्स उस रीजन में ऑलमोस्ट एक ही दाम पे बेचेंगे, तो मार्केट का जो नेचुरल कंपटीशन है, जो एडवांटेज है, जो स्ट्रैटेजी है, उसका फायदा मैं कैसे उठाऊंगा? ये तो डोमिनेंस है, ये तो गलत बात है, ये तो एक तरीके से आप मार्केट का नेचुरल कंपटीशन खत्म करना चाहते हैं on the basis of discount control policy. जाहिर सी बात है, अगर एक रीजन में जितने मारुति सुजुकी वाले डीलर हैं उनको बता दिया गया है इससे ज्यादा डिस्काउंट नहीं दे सकते या इसी रेंज में डिस्काउंट देना पड़ेगा, तो भैया क्या किसी के प्राइस में, किसी डीलर के ट्रांजैक्शन में ज्यादा डिफरेंस आएगा क्या? बिल्कुल नहीं। तो भैया competitive advantage, approach, pricing benefit कैसे मिलेगा? तो डीलर्स ने प्रोटेस्ट किया। डीलर्स ने यह भी बोला कि भैया इससे जो इंट्रा ब्रांड कंपटीशन है, यानी एक रीजन का डीलर उसी रीजन के डीलर के साथ जो कंपटीशन करता ताकि कस्टमर को बेनिफिट मिले लो प्राइस का, वो तो नहीं मिल पाएगा। यानी सबसे पहला point, you are killing the intra brand competition. ध्यान देना, इंटर ब्रांड नहीं बोला, इंट्रा ब्रांड बोला। जाहिर सी बात है, एक रीजन में अगर सारे डीलर्स का कोट प्राइस ऑलमोस्ट सेम हुआ तो कंपटीशन होगा क्या? बिल्कुल नहीं। फिर यहां पर सुजुकी ने क्या बोला कि भैया जानबूझ के ऐसा किया है, बहुत लोग कम प्राइस समझकर चले आते थे, फोकट की गाड़ी चलाते थे, टेस्ट ड्राइव लेते थे, एडवांटेज लेते थे और चले जाते थे। तो भैया उन लोगों को रोकने के लिए हमने ऐसा लो डिस्काउंट वाला चीज किया है, यूनिफॉर्म डिस्काउंट रखने का सोचा। इस पे सीसीआई ने बोला तुम पागल हो क्या, तुम क्या मुझे बेवकूफ समझते हो कि डिस्काउंट कंट्रोल पॉलिसी लगा रहे हो, पूरे रीजन में इंट्रा ब्रांड कंपटीशन खत्म कर रहे हो पूरे रीजन में, और तुम मेरे यहां को फ्री ड्राइव के बारे में बोल रहे हो। ऊपर से एक और लॉजिक लगाता है कंपनी मारुति सुजुकी कि सर अगर हम कम प्राइस डिस्काउंट देंगे ना तो अच्छा सर्विस दे पाएंगे। सर ज्यादा डिस्काउंट देने से ना कमाई कम हो जाती है, और कमाई कम होने के बाद पोस्ट सेल जो सर्विस है वो देने में मन कम लगता है, इसलिए अगर कम डिस्काउंट देंगे, एक रेंज में रखेंगे तो भैया कस्टमर का ही तो फायदा है। अब यहां पर सीसीआई बोला गारंटी क्या है, क्या कोई कंपनी गारंटी दे सकती है कि अगर डिस्काउंट पूरा हटा दे या मिनिमम डिस्काउंट दे तो पोस्ट सेल सर्विस अच्छा होगा? इसका कोई गारंटी तो है ही नहीं, तो तुम क्या ज्ञान लगा रहे हो। एंड मोर ओवर अगर एक ब्रांड का डिस्काउंटिंग पीरियड फिक्स हो जाता है, यानी रेंज उस ब्रांड का उस रीजन में फिक्स्ड है, तो जो कंपटीटर ब्रांड्स हैं लाइक मारुति का टोयोटा है, हुंडई है, तो उनको आइडिया लग जाएगा कि ये लोग कितना नीचे नहीं जाएंगे प्राइस में, तो वो लोग भी अपना प्राइस कभी नहीं गिराएंगे। तो वो लोग भी ऐसा हो सकता है कि ज्यादा दाम में बेचें compare to previous discounted price. So ultimately क्या होता है, जो कंज्यूमर है, जो कस्टमर है, वो प्राइस में डिस्काउंट अच्छी मात्रा में कभी नहीं पा पाएगा तुम्हारे इस डिस्काउंट कंट्रोल पॉलिसी के कारण। This was the case study of Maruti Suzuki. CCI ने मारुति सुजुकी को कसूरवार ठहराया और कहा कि तुम्हारा 50% मार्केट शेयर है का व्हीकल, पैसेंजर व्हीकल्स में, तो डेफिनेटली जब तुम्हारा 50% मार्केट शेयर है, you are a dominant player in the market. जब तुम ऐसा डिस्काउंट कंट्रोल पॉलिसी फॉलो करोगे जिससे ना कि सिर्फ इंट्रा ब्रांड कंपटीशन खत्म होगा, कस्टमर को बेनिफिट नहीं मिलेगा, बल्कि पूरे मार्केट का जो कंपटीशन है एडवर्सली इफेक्ट होता है। तो ladies and gentleman, boys and girls, इस पर्टिकुलर केस स्टडी में what are the keywords? Discount control policy, यानी रेंज फिक्स कर दिया, लोअर लिमिट लगा दिया कि इस रीजन में मेरे सारे डीलर्स इससे ज्यादा डिस्काउंट नहीं दे पाएंगे या इसी रेंज में देंगे। नंबर टू, इससे हानि क्या हुआ, कस्टमर को बेनिफिट नहीं मिल रहा है, ज्यादा डिस्काउंट नहीं ले पा रहा। नंबर तीन, कंपनी का दो जो एलिगेशन था कि हम क्यों कर रहे हैं ऐसा, एक तो भैया फ्री ड्राइव ले रहे हैं सब, भैया वो बेकार है। Number two, post sale service अच्छा कर देंगे, अगर ज्यादा प्राइस लिया तो वो लॉजिक भी बेकार बोल दिया सीसीआई ने।
At last but not the least, जब इंटर ब्रांड में, इंट्रा ब्रांड में प्राइसेस का रेंज फिक्स हो जाएगा तो जो कॉम्पिटिटर ब्रांड्स हैं, अलग-अलग कंपनीज हैं, उनको भी रिलीफ मिलेगा कि हमको ज़्यादा डिस्काउंट नहीं देना, ज़्यादा माथाफोड़ी नहीं देना, हम अपने डिस्काउंट को रिवर्स कर लेंगे, खाली मारुति से तो कम रखना है बट आगे से ज़्यादा दाम कोट कर पाएंगे। सो ओवरऑल मार्केट का नुकसान है, ओवरऑल कस्टमर का नुकसान है। So this was the case study of Maruti Suzuki. अब क्या करना है, फटाफट जो डॉक्यूमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है मेन डॉक्यूमेंट, वहां से मार्किंग को रीड कर लो। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में ही इंडेक्स दिया हुआ है, इंडेक्स से इस पर्टिकुलर केस स्टडी का कीवर्ड्स एंड मार्क्ड पोर्शन पढ़ लो। And your time starts now, यानी वीडियो को करो पॉज एंड फटाफट इस केस स्टडी को कवर करो। चलिए, I believe आप लोगों ने वीडियो पॉज करके ये केस स्टडी भी पढ़ लिया है, यानी पैटर्न क्लियर है, अप्रोच क्लियर है। अब आते हैं अगली केस स्टडी में, that is the case study of Informant versus Grasim Industries Limited. फटाफट आ जाइए, Informant versus Grasim Industries Limited. और यहां पे देखिए क्या होता है। ये केस स्टडी देखने में बहुत बड़ा है, पर जो उसका क्रक्स है, जो मेन आइडिया है, वो ज्यादा बड़ा बिल्कुल नहीं है, छोटू सा है। आइए मैं आपको बताता हूं इसमें क्या होता है। मान लीजिए एक प्रोडक्ट है XF जो बाहर से इंपोर्ट किया जाता है और इंपोर्ट करती है ग्रासिम। XF एक मटेरियल है जो बाहर से इंपोर्ट किया जाता है और इसे इंपोर्ट करती है ग्रासिम इंडस्ट्रीज। इंपोर्ट करने के बाद एक फाइनल प्रोडक्ट बनाया जाता है जो दूसरे लोगों को फर्दर प्रोसेसिंग के लिए दिया जाता है। यानी प्रोसेस को पहले ध्यान से देखो। एक्सएफ बोल के एक मटेरियल है जो इंपोर्ट किया जाता है ग्रासिम के द्वारा और ग्रासिम उस रॉ मटेरियल को प्रोसेस करके आगे फॉरवर्ड करती है ताकि लोग अपना अपना प्रोडक्ट बना पाएं बाय फर्दर प्रोडक्शन या प्रोसेस। अब यहां पर पहली चीज देखी गई कि ग्रासिम ने अचानक से अपना इंपोर्ट को लो कर दिया, यानी आगे काफी ज्यादा इंपोर्ट करती थी, पर अब उसने अपना इंपोर्ट करना लो कर दिया, यानी कम मात्रा में कर रही है। जाहिर सी बात है, अगर रॉ मटेरियल कम मात्रा में आएगी तो प्रोसेस करने में भी आउटपुट कम होगा, और जब बेचने भी जाएगी ग्रासिम तो सबको नहीं दे पाएगी या फिर कम कम दे पाएगी, देख के ही समझ में आता है। तो ग्रासिम ने despite having the major market share of almost 80% अचानक से इंपोर्ट को इतना कम कर दिया। ये रेगुलेटर्स की नजर में आ गया कि यार इतना कम क्यों मंगा रहे हैं, इतना बड़ा मार्केट शेयर है, इतने सारे लोगों को माल सप्लाई करना है, पर ग्रासिम इतना कम क्यों ले रही है। बाद में इन्वेस्टिगेशन करने पे पता चला कि ग्रासिम अपने डोमिनेंट पोजीशन का गलत फायदा उठा रही थी, वो मार्केट को बर्बाद कर रही थी, यानी कंपटीशन को दबा रही थी। कैसे? ग्रासिम ने क्या किया कि माल लाने के बाद, उसको बनाने के बाद सबको देना बंद कर दिया, और जिनको देती भी थी उसमें भी सिलेक्टिव हो गए, उसमें से किसी को डिस्काउंट दे और किसी को डिस्काउंट ना दे। और ग्रासिम ने अपना सेट ऑफ लोगों को ही डिस्काउंट पे माल देना चालू किया। इंटरेस्टिंग बात यह थी कि ये जो प्रोडक्ट है इसका प्रोसेसिंग बहुत एक्सपेंसिव है, बहुत कैपिटल इंटेंसिव है। तो अगर ग्रासिम उन लोगों को डिस्काउंट नहीं देगी तो उनका जो प्रोडक्शन होगा वो काफ़ी ज़्यादा हाई कॉस्ट पे होगा, तो यानी उनको अपनी प्राइसिंग भी ज़्यादा रखनी पड़ेगी। यानी यहाँ पे हमने क्या देखा, यहाँ पे हमने देखा कुछ ऐसा कि ग्रासिम एक्सेप्ट बोल के रॉ मटेरियल को इंपोर्ट करती थी, ग्रासिम का मार्केट शेयर सबसे ज्यादा था। अचानक से ग्रासिम ने अपने इंपोर्ट को लो कर दिया, कम कर दिया। ये देखकर रेगुलेटर्स हैरान हो गए कि अगर कम माल इंपोर्ट करेंगे तो बना भी कम माल पाएंगे, तो मार्केट में जितने सारे लोग हैं जो अपने अपने प्रोडक्शन में माल का इस्तेमाल करेंगे उनका क्या होगा। तो फर्दर इन्वेस्टिगेशन करने पे पता चला there are three categories of customer for Grasim. Number one, जिनको ये माल बेचना बंद कर देती है कि भैया आपको तो माल हम बेचेंगे ही नहीं। Number two, no discount. Number three, इनको लो प्राइस में बेच रही है। यानी एक चीज तो समझ में आई कि ग्रासिम मेजर मार्केट प्लेयर है, अगर उसने अपना प्रोडक्शन कम कर दिया तो नीचे के जो प्रोडक्ट प्रोड्यूसर्स हैं उनको इफेक्ट पड़ेगा। तो इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेटर्स ने क्या देखा कि एक कैटेगरी के लोगों को ग्रासिम ने पूरा माल देना बंद कर दिया कि भैया हम तुमको माल नहीं देंगे, वो लोग मर रहे हैं। दूसरे कैटेगरी वालों को बोला माल तुमको तो हम देंगे पर डिस्काउंट नहीं देंगे, लेना है तो नॉर्मल प्राइस पे लो, अदरवाइज भाड़ में जाओ।
तीसरे लोग थे ग्रासिम के चाहने वाले करीबी लोग। इन लोगों को ग्रासिम ने माल डिस्काउंट में देना कंटिन्यू रखा। यहां पे ये देखा गया कि ये जो एक्सेप्ट वाला मटेरियल है, यानी जो इसमें डीलिंग चल रही है, वो काफी कैपिटल इंटेंसिव प्रोसेस है और अगर डिस्काउंट नहीं दिया जाता है सो अल्टीमेटली प्रोड्यूसर्स का कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन काफी हाई होगा। तो यहां सफर किसने किया? कैटेगरी वन ने और कैटेगरी टू में, कैटेगरी थ्री तो मजे में है। ये चीज को देखते हुए और ग्रासिम के डोमिनेंट मार्केट पोजीशन को देखते हुए सीसीआई ने बोला, बॉस तुम मार्केट के कंपटीशन को दबा रहे हो, this is adversely affecting the competition of the market. This was the case study of Informant versus Grasim Industries Limited. Process आप जानते हैं क्या करना है, फटाफट वीडियो को करिए पॉज, डॉक्यूमेंट से मार्किंग को रेफर करिए, इंडेक्स से डिटेलिंग को पढ़िए, फिर अपने नेक्स्ट केस स्टडी के तरफ बढ़ चलेंगे। फटाफट गाइस, फटाफट। चलिए अब बढ़ते हैं अगली केस स्टडी में। अगली केस स्टडी का नाम सुनते ही आप बोलेंगे सर ये तो रेगुलर क्लास में किया है, ये तो शायद शायद मेन मैट में भी है icsi के या था, ये तो वही रिपीटेशन लग रहा है। आइए देखिए, यहां पर है case study of Meru Travel Solutions Private Limited versus Uber India Systems Private Limited and others, 2021 का केस है। यानी यहां पर मेरू ने केस किया ऊबर पे। मोटा मोटी अगर देखा जाए the ultimate conclusion remains the same, खाली यहां पर जो लॉजिक है, जो डिस्कशन है, वो थोड़ा डिफरेंट है, तो ध्यान दीजिएगा डिस्कशन को लेकर। मेरू ने बोला ऊबर के अगेंस्ट कि भैया ऊबर तुम मार्केट का कंपटीशन खराब कर रहे हो। कैसे? तुम भर भर के इंसेंटिव्स दे रहे हो ड्राइवर्स को, तुम भर भर के डिस्काउंट्स दे रहे हो कस्टमर्स को, और कोशिश कर रहे हो बिलो द कॉस्ट ऑपरेट करने का, यानी तुम कहीं से पैसा ला रहे हो और इस सेक्टर में डाले जा रहे हो, यानी प्रॉफिट में काम नहीं कर रहे, बिलो द कॉस्ट पे बेच रहे हो। और सबसे इंटरेस्टिंग बात कि तुम इंसेंटिव्स इतना दे रहे हो ड्राइवर्स को, कस्टमर्स को, कि भैया मार्केट का कंपटीशन खराब हो रहा है। और सीसीआई के पास चला गया केस। अब यहां पर ना जब हम रेगुलर क्लास करते थे तो कंपटीशन लॉ के बारे में मैंने क्या बताया था कि भैया ज्योग्राफिकल मार्केट देखो, नंबर ऑफ प्लेयर्स देखो, और अगर नंबर ऑफ प्लेयर्स ज्यादा हैं, मार्केट शेयर कम है, तो भैया डोमिनेंट पोजीशन नहीं है।
सीसीआई ने, कोर्ट ने इस केस में एक बात बोली कि भैया बेवकूफ मत बनो, यानी अगर मार्केट में नंबर ऑफ प्लेयर्स ज्यादा हैं तो इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि तुम कंक्लूजन पे आ जाओगे कि भैया कंपटीशन एकदम ठीक है। ऐसा भी हो सकता है मार्केट में प्लेयर्स ज्यादा हों बट इस कंपनी का, इस आदमी का कोई एडवांटेज है जिसका फायदा उठाकर वो मार्केट का कंपटीशन खराब कर रहा है। तो अगर आपने थंब रूल बना लिया था कि number of players are more in the market, so it means no suppression of competition, no violation of section 3 and section 4, तो भैया थिंक अगेन। यहां पर मार्किंग में देखिए खुद बोला गया है competition and competition law is not about counting the number of firms in a particular relevant market to determine or not that market is competitive. यानी जो लॉजिक आप लेके चल रहे थे नॉर्मल मैट पढ़ते वक्त, यहां पर कोर्ट ने बोला ठहरो जरा, सब्र करो और इस लाइन को एक बार देखो। तो यानी ये भी हो सकता है कि नंबर ऑफ प्लेयर्स मार्केट में ज्यादा हो, पर ऐसा भी हो सकता है नंबर ऑफ प्लेयर्स ज्यादा होने के बावजूद किसी कारणवश मार्केट का कंपटीशन सप्रेस हो रहा है। तो यानी पहला लॉजिक ये क्लियर हो गया कि सर नंबर ऑफ फर्म से खाली देखकर अपने अल्टीमेट कंक्लूजन पे नहीं आ सकते। तो कोर्ट ने यहां पे क्या बोला? कोर्ट ने बोला देखो बॉस, सबसे पहली बात, ये जो उबर है, ये जो मेरू है, इन लोग का पूरा बिजनेस नेटवर्क पे चलता है। इनका पूरा बिजनेस नेटवर्क पे चलता है। जितने ज्यादा से ज्यादा ड्राइवर्स उबर से जुड़ेंगे, जितने ज्यादा से ज्यादा कस्टमर्स उबर से जुड़ेंगे, उसका बिजनेस उतना बढ़ेगा। यानी इनको अपना नेटवर्क स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा, स्ट्रॉन्ग करना पड़ता है, तभी ये लोग आगे ग्रो कर पाएंगे। और जब ये लोग ग्रो करेंगे तो गिवन इकोनॉमी भी, मार्केट भी ग्रो करेगा। तो they have to make the network very strong. Court ने यह बात बोली कि इनके बिजनेस मॉडल के हिसाब से ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़ेंगे तो ही आगे बढ़ेंगे, और ज्यादा से ज्यादा लोग कब जुड़ेंगे? जब ये लोग इंसेंटिव्स देंगे, तभी ना ड्राइवर आके बोलेगा आओ उबर मुझे रख लो, मैं आपकी गाड़ी चलाऊंगा, मैं आपके लिए अपनी गाड़ी उबर में लगा दूंगा। तो भैया इंसेंटिव्स देना, कस्टमर्स को डिस्काउंट देना, फ्री में राइड्स देना, ये सारे बिजनेस का इस सेक्टर में इनिशियल टाइम का मोटिव एंड अप्रोच होता है।
This is not unfair. This is the kind of business strategy which such aggregators are required to follow. So अगर ज़्यादा इंसेंटिव दे रहे हैं, लॉस जा रहा है स्टार्टिंग फेज में, तो अगर कोई इन्फॉर्मेंट कहता है मार्केट का सप्रेशन है, प्रीडेटरी प्राइसिंग पॉलिसी चल रही है, तो भैया वापस देखो, बिजनेस पैटर्न को समझो, बिजनेस का बैकग्राउंड समझो और रिक्वायरमेंट समझो। और रिक्वायरमेंट यही कहता है, स्ट्रैटेजी यही कहती है, in the early days we have to build our network very strong. ज्यादा ड्राइवर आएंगे तो भैया ज्यादा कस्टमर्स को लाना है, और अगर डिमांड ज्यादा बढ़ेगा तो ज्यादा से ज्यादा लोगों को जोड़ना पड़ेगा अपने साथ, तभी हम लोग इंसेंटिव्स एंड डिस्काउंट्स लेके आते हैं। तो अगर इंसेंटिव्स और डिस्काउंट्स के ग्राउंड पे ये बोला जाए कि आप अनफेयर हैं, कंपटीशन खराब कर रहे हैं, तो आपका लॉजिक एंड माइंडसेट पूरी तरह से गलत है। This was the case study of, sorry, Meru Travel Solutions Private Limited versus Uber India Systems Private Limited. Pattern आप जानते हैं, फटाफट वीडियो को करिए पॉज, पहले मार्किंग्स को पढ़े मेरे डॉक्यूमेंट से एंड उसके बाद इंडेक्स को रेफर करें फटाफट। And your time starts now. Video को पॉज कर लीजिए एंड फटाफट इसे रीड करिए। तो चलिए, I believe ये वाला केस स्टडी भी एकदम क्लियर है, आपने मार्किंग्स पढ़ ली होगी एंड इंडेक्स को भी रेफर कर लिया होगा। तो बढ़ते हैं अब अगली केस स्टडी में, that is the case study of CP Cell Directorate General Ordnance Service versus Sankeshwar Synthetics Private Limited. फटाफट आ जाइए इस पर्टिकुलर केस स्टडी में। अब इस केस स्टडी में क्या होता है गौर से सुनिएगा। एकदम कॉमन चीज ही है कि यहां पे भी दो लोगों ने आइडेंटिकल प्राइसेस कोट किए, यानी टेंडर निकला, बहुत सारे लोगों ने कोटेशन डाला और इसमें से ए एंड डी का प्राइस सेम निकला, राइट। आइडेंटिकल प्राइस को देखकर यह बोला गया कि इन लोगों ने मिलीजुली भगत की है, यानी इन्होंने कार्टेल बनाया है यहां पर अप्लाई करने के लिए। और इंटरेस्टिंगली ये बात देखी जाती है कि इनका प्राइस सबसे कम था।
और आइडेंटिकल था। ये बात देखते ही जिन्होंने टेंडर फ्लोट किया था उन लोगों ने इनके खिलाफ कंप्लेन कर दी। मैटर जब कोर्ट में गया तो ये देखा गया कि जिसने कंप्लेन किया है, जिसने इन्फॉर्म किया है, उसके पास कोई और एविडेंस नहीं है to prove that there is a cartelisation, there is a मिली भगत या देयर इज एन अग्रीमेंट। उन्होंने बस कॉमन प्राइस, आइडेंटिकल प्राइस को देखकर ये क्लेम किया कि तुम दोनों मार्केट का कंपटीशन खराब कर रहे हो। मेरा पहला सवाल, क्या सिर्फ प्राइस के बेसिस पे, आइडेंटिकल प्राइस के बेसिस पे आप किसी को चोर ठहरा सकते हैं, गलत ठहरा सकते हैं? द आंसर इज नो कि सर सिर्फ आइडेंटिकल प्राइस होने से चोर कैसे ठहरा देंगे, ये तो लॉजिक ही गलत है। The informant has not applied his mind, एकदम करेक्ट। नंबर टू, इस केस को इन्वेस्टिगेट करने पे यह भी देखने को मिला कि जितने बाकी बिडर्स थे वो लोग इनसे भी कम दाम में देने को तैयार हैं। यानी उन्होंने बोला कि यार वो दोनों तो चोर निकले, कोई बात नहीं, उन्होंने 127 रुपीज बोला था ना, हम 124 में करके देते हैं। तो एक और बात क्लियर होती है कि किसी भी तरीके से इन लोगों ने मार्केट को ब्लॉक करना नहीं चाहा। तो इस पूरे केस स्टडी में जो क्रक्स है, जो मेन पॉइंट है, वो ये है कि भैया सिर्फ आइडेंटिकल प्राइसेस के बेसिस पे, सिर्फ आइडेंटिकल प्राइसेस के बेसिस पे अगर आपने अक्यूज किया है, अगर आप उनको मार्केट का दुश्मन कहते हैं, कंपटीशन का दुश्मन कहते हैं, तो भैया लॉजिक गलत है। सिर्फ आइडेंटिकल प्राइस होने से they are guilty, it is not the case. So this was the case of CP Cell Directorate General Ordnance Service versus Sankeshwar Synthetics Private Limited. So अब करना क्या है, फटाफट वीडियो को करिए पॉज, डॉक्यूमेंट को रेफर करें दोनों, main document and index, and उसके बाद हम लोग अगली केस स्टडी के तरफ बढ़ चलेंगे। फटाफट करिए पॉज एंड पढ़ लीजिए एक बार। सो आई बिलीव यहां तक आपका एकदम क्लियर हो चुका होगा। आपने जैसे मैंने आपको बताया है, पॉज करके रीड करना आपने वो किया है and we are going very good and very strong. तो चलिए बढ़ते हैं अगली केस स्टडी की तरफ। That is the case study of Confederation of Professional Baseball Softball Clubs appellant versus Amateur Baseball Federation of India respondent. अब यहां पर केस स्टडी में क्या होता है, गौर से सुनिएगा। यहां पर एक एपेक्स बॉडी है, आप जानते हैं एपेक्स बॉडी का मतलब हुआ हेड, या आप सुप्रीम भी बोल सकते हैं, जो पूरी तरह से कंट्रोल करती है उस पर्टिकुलर डोमेन को, उस पर्टिकुलर फील्ड को जिसको वो बिलोंग करती है। पहले क्लैरिटी ले लीजिए। एपेक्स बॉडी का मतलब यही होता है who is the controller of that particular field और डोमेन। यहां पर अपने बात कर रहे हैं baseball and other few sports के बारे में, यानी जो डोमेन है, जो फील्ड है, वो baseball and other few sports हैं। यहां पर जो एपेक्स बॉडी है उसने एक नोटिस निकाला। यहां पर जो baseball and other related sports की एपेक्स बॉडी है उसने एक नोटिस निकाला और नोटिस में लिखा हुआ था डायरेक्शन बाकी सारे ब्रांचेस के लिए जो अलग-अलग स्टेट्स में मौजूद हैं। लिखा था कि आप लोग ध्यान दीजिए, अगर कोई अनऑर्गेनाइज्ड बॉडी, अगर कोई अनऑर्गेनाइज्ड बॉडी हमारे गेम्स को ऑर्गेनाइज करने की कोशिश करती है, अगर कोई अनऑर्गेनाइज्ड अनरिकॉग्नाइज्ड बॉडी बेसबॉल या अदर खेल को कराने की कोशिश करती है, आप लोग उसका हिस्सा मत बनिएगा, उनको प्रमोट और सपोर्ट मत करिएगा। नंबर वन। नंबर टू, अगर कोई प्लेयर आपके रीजन से, आपके स्टेट से उन अनऑर्गेनाइज्ड अनरिकॉग्नाइज्ड बॉडीज के इवेंट में जाएगा तो उनको रोकिए। अगर वो फिर भी जाते हैं तो उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। So this was the notice released by the apex body. अब यहां पर एपेक्स बॉडी के अगेंस्ट केस फाइल हो गया सीसीआई के पास और कहा गया कि ये अपना डोमिनेंट पोजीशन का इस्तेमाल करके मार्केट को दबाना चाहती है for the game of baseball and other related sports. सवाल ये आता है, क्या ऐसा है कि वो मार्केट को दबा रही है? सोचिए, जितना मैंने आपको बताया कहानी, उससे क्या लगता है? डेफिनेटली यस, ऐसा बिल्कुल है कि अगर कोई एपेक्स बॉडी है, यानी वो हेड है, वो कंट्रोल करती है, उसके जैसा और कोई नहीं, तो भैया मार्केट शेयर तो उसका डोमिनेंट तो हो ही गया ना, और वो एक तरीके से मार्केट को कंट्रोल कर रही है, और वो जहां लोगों को रोकना चाह रही है अनरिकॉग्नाइज्ड बॉडीज के पास जाकर इवेंट करने से, प्लेयर्स को धमकी दे रही है एक्शन लेने का, तो भैया अपना डोमिनेंट पोजीशन का इस्तेमाल करके <coughs> वो मार्केट को रोक ही तो रही है। और इस गिवन केस स्टडी में यही बोला गया है, यानी एपेक्स बॉडी का मार्केट शेयर सबसे ज्यादा है, यानी 100% है, इनके पास डोमिनेंस है, इनके पास कंट्रोल है, ये लोग नेशनल इंटरनेशनल गेम्स ऑर्गेनाइज करते हैं, इनके बहुत लिंकअप्स हैं, ये मार्केट को डोमिनेट करती है। अगर एक डोमिनेंट बॉडी इस तरीके से नोटिस निकालेगी, कम्युनिकेट करेगी अपने लोअर बॉडीज को कि भैया अनरिकॉग्नाइज्ड डिपार्टमेंट्स को, बॉडीज को सपोर्ट मत करना, उनके इवेंट्स में मत जाना, उनको असिस्टेंस मत देना, अपने प्लेयर्स को भी रोको, अगर प्लेयर्स जाएंगे तो एक्शन लेंगे, तो ये दादागिरी नहीं तो और क्या है। और अल्टीमेटली वो ऐसे मार्केट का कंपटीशन दबा रही है। This was the case study of Confederation of Professional Baseball Softball Clubs versus Amateur Baseball Federation of India. Pattern जानते हैं, फटाफट वीडियो को करिए पॉज, मार्किंग्स को पहले पढ़िए, फिर इंडेक्स को देखिए, फिर अपने आगे बढ़ चलेंगे फटाफट। तो चलिए, I believe आपने इस केस स्टडी को मेरे मैट ऑन इंडेक्स से पढ़ लिया होगा। अब बढ़ते हैं अगले चैप्टर की तरफ, that is the chapter of interpretation of law. फटाफट आ जाइए लेसन 7 पे। इसमें जो पहला केस स्टडी है वो है Bhupesh Rathod versus Dayashankar Prasad Chaurasia and ANR. यहां पर इंटरेस्टिंग बात यह है that we will be talking about negotiable instrument act over here. जैसा कि आप जानते हैं, हमारे मेन मैट में और इंस्टीट्यूट के मैट में भी हमने काफी सारे केस स्टडीज देखे थे that were based on section 138 dishonour of cheque, और यहां पे भी उसी के बारे में बात की जा रही है। इंटरेस्टिंगली जो मार्किंग्स मैंने करे हैं हम लोग उसे पढ़ेंगे और ऑटोमेटिकली अलग-अलग provisions given in this case study पूरा हो जाएगा। इस केस में क्या हुआ मैं आपको बताता हूं, ध्यान दीजिएगा। मान लीजिए ए है एक कंपनी और बी है एक कस्टमर। ए ने बी को सर्विस दिया और बी ने पेमेंट किया चेक में, यानी ए कंपनी है, बी कस्टमर है। ए ने बी को सर्विस दिया और बी ने पेमेंट किया ए को चेक में। चेक हो गया बाउंस।
यानी जो चेक है वो बाउंस हो गया। तो जाहिर सी बात है ए ने क्या किया, वापस से इनको नोटिस भेजा कि भैया मेरा पेमेंट करो जो ड्यू है। बी ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया, कोई रिप्लाई नहीं किया। तो ए ने क्या किया, बी के अगेंस्ट कंप्लेन करना चाहा। ए कंपनी ने बी कस्टमर के अगेंस्ट कंप्लेन करना चाहा तो उसके मैनेजिंग डायरेक्टर ने, यानी ए के मैनेजिंग डायरेक्टर ने कंप्लेन किया on behalf of the company. जैसे ही कंप्लेन हुआ बी ने ऑब्जेक्शन कर दिया। बी ने बोला ये एमडी कैसे कंप्लेन कर रहा है, एमडी कंप्लेन कर ही नहीं सकता, कंप्लेन तो कंपनी को करना होगा, because management अलग है, कंपनी अलग, separate legal entity, natural person, legal person वाला कंसेप्ट बी बोला मेरे को पता है। तो how MD is complaining, cheque किसके नाम पे था, कंपनी के नाम पे। Who is the payee, company. तो कंप्लेन कौन करेगा, company. How the MD is complaining. So the basis of complain is totally wrong. Company का नाम होना चाहिए था। मेरा पहला सवाल, क्या बी का कंटेंशन अगर नॉर्मली देखा जाए सही है? बी ने बोला MD cannot complain in his personal capacity, MD complain नहीं कर सकता पर्सनल कैपेसिटी में, कंप्लेन करेगा पेई यानी कंपनी। एमडी अपने मन से पर्सनली कंप्लेन क्यों कर रहा है, इसको कैंसिल करो, इसको निकालो। The answer is yes, B is absolutely right. MD अपने पर्सनल कैपेसिटी में कंप्लेन नहीं कर सकता, पर जाहिर सी बात है कंपनी के हाथ पैर तो नहीं है, कंपनी नेचुरल पर्सन है क्या? नहीं, वो लीगल और आर्टिफिशियल पर्सन है, यानी लॉ की नजर में मैनेजमेंट अलग है, कंपनी अलग। बट जब कंप्लेन करना होगा, जब सू करना पड़ेगा, तो ऑब्वियस बात है कंपनी के बिहाफ में किसी आदमी को तो ऑथराइज करना होगा जो जाकर कंप्लेन करे, जो जाकर रिप्रेजेंट करे। सो कंप्लेनिंग बॉडी में कंपनी ए ही होगा, बट कंपनी को रिप्रेजेंट करने के लिए मैनेजिंग डायरेक्टर ही आएगा ना, या कंपनी खुद से जिंदा होकर हाथ पैर निकाल कर चला आएगा। तो बी का कंटेंशन वहां पे सही है जहां पर डॉक्यूमेंट में एमडी अपने पर्सनल कैपेसिटी में कंप्लेन कर रहा है, पर अगर डॉक्यूमेंट में कंपनी ए लिखा है और डॉक्यूमेंट में मेंशन्ड है कि कंपनी ए को रिप्रेजेंट एमडी कर रहा है इस केस में, तो भैया बी अपना मुंह करो बंद और कंपनी ए एकदम ठीक कर रहा है। प्रोविजन नंबर टू, कंप्लेंट में किसका नाम आता है? जिसका नाम चेक पे था, यानी पेई जिसको अमाउंट पे करना था वही कंप्लेन करेगा। आइए नीचे देखते हैं इस डॉक्यूमेंट के प्रोविजंस के बारे में।
ब्रीफ फैक्ट्स में देखिए, सेक्शन 138 का डिस्कशन किया हुआ है कि चेक बाउंस हो गया है और उसके बाद कंप्लेन करना है। सेक्शन 138 के बारे में यहां पर बताया गया है। रीड करो एक बार फ्रॉम द स्क्रीन, ध्यान से बच्चा, एकदम ध्यान से। अगला पॉइंट देखो, मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम आता है टू रिप्रेजेंट द कंपनी। देखो ये वाला पॉइंट जो हाईलाइटेड है, यानी कंपनी ने साफ साफ बोला, अरे डॉक्यूमेंट पे कंप्लेन करने वाला आदमी कंपनी ही है, एमडी कंपनी को बस रिप्रेजेंट कर रहा है। Read both the mark portions properly, take 30 seconds time, इस पोर्शन को एक बार रीड करिए, फिर आगे चलेंगे फटाफट। सो चलिए ये वाला पार्ट डन। नीचे देखिए, again two more provisions. The word of section 139 of the NI Act are quite clear that unless the contrary is proved, it shall be presumed that the holder of the check received the check of the nature referred to in section 138 for the discharge of any liability of whole or in part. यानी किसी भी आदमी के पास इसके नाम का चेक कटा है और उसके पास वाला चेक है हाथ में, ये यही माना जाता है कि कोई लायबिलिटी का पेमेंट के लिए ही उसको चेक दिया गया है। ये बाय डिफॉल्ट अजम्पशन है जब भी किसी के हाथ में चेक आता है। सो चेक काटने वाला बाद में प्रूफ करना पड़ता है उसको दैट यहां पर लायबिलिटी थी या नहीं थी। याद आ रहा है ना, रेगुलर क्लासेस में या आपके मेन मैट में हमने इस तरह का केस स्टडी किया था जहां पर एक वकील को चेक दिया गया था और वकील ने उसको लायबिलिटी कहा था और सामने वाले ने बोला this is not a liability to be paid, ये जस्ट सिक्योरिटी डिपॉजिट के लिए दिया गया था। तो जब भी किसी के नाम पे चेक कटता है और उसके हाथ में चेक है जिसके नाम पे कटा है और चेक हो गया है बाउंस, तो भैया बाय डिफॉल्ट माना जाएगा कोई लायबिलिटी का पेमेंट में डिफॉल्ट हुआ है।
अगला क्राइटेरिया कि भैया कंप्लेन कौन करेगा, जो पेई है या who is the holder in due course. मैंने ऑलरेडी आपको बताया, चेक पे जिसका नाम है यानी जिसको पेमेंट होना है वही कंप्लेन करेगा। और इस केस स्टडी में इस पूरे बेसिस पे एक रेफरेंस दिया गया है केस का, which is the case of MMTC Limited versus Chemicals and Pharma P Limited. यानी इस केस स्टडी में साफ-साफ बोला गया कि भैया कंपनी एक लीगल पर्सन है, आर्टिफिशियल पर्सन है, नेचुरल पर्सन नहीं। चेक पे कंपनी का नाम होगा, कंपनी पेई होगी, चेक अगर बाउंस हुआ तो कंपनी को लायबिलिटी यानी पैसा मिलना था तो भैया कंपनी केस कर सकती है। तो कंप्लेन कौन करेगा, जिसका नाम चेक पे था या who is the holder in due course. But company तो नेचुरल पर्सन नहीं है ना, तो कंपनी को कोई रिप्रेजेंट करेगा natural person, and that is possible. And company time time पे चाहे अपने रिप्रेजेंटेटिव को केस पूरी तरह से डिस्पोज होने के पहले चेंज भी कर सकती है। तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि एमडी अगर रिप्रेजेंटेटिव बन गया केस के स्टार्टिंग में तो बाद में जाकर एमडी को हटाकर किसी और को नहीं बनाया जा सकता। कंपनी मेन कंप्लेन करने वाला है और कंपनी टाइम टाइम पे चाहे तो अपने रिप्रेजेंटेशन को, रिप्रेजेंटेटिव को बदल सकता है। So this was this case study from the interpretation of law. Is that clear? Pattern आप जानते हैं, फटाफट मार्किंग को एक बार रीड करें, उसके बाद इंडेक्स में आए एंड then हम लोग आगे बढ़ चलेंगे। सो वीडियो को करिए pause and do the needful फटाफट। चलिए अब आते हैं अगले केस स्टडी पे। अगला केस स्टडी है Mayan versus Mustafa and ANR respondent. अब ये जो केस स्टडी है एकदम छोटी सी केस स्टडी है, आप इसके बारे में ऑलरेडी जानते हैं। आपको पता है ना कि अगर आप किसी कोर्ट में केस फाइल करना चाहते हैं तो आपको चेक करना पड़ेगा क्या उस कोर्ट का वो टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में आता है कि नहीं। अगर टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में आता है तो कोर्ट आपका केस एक्सेप्ट कर सकता है, सुनवाई कर सकता है, ऑर्डर पास कर सकता है। बट वेयर एज अगर उस कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में आप नहीं आते हैं, आप नहीं रहते हैं, तो भैया वो कोर्ट आपकी सुनवाई नहीं कर सकता और डेफिनेटली उस कोर्ट से आपके केस को निकाल लिया जाएगा। और अगर उस कोर्ट ने ऑर्डर पास कर दिया है गलती से तो उस ऑर्डर को भी सेट असाइड कर दिया जाएगा। This is the concept of territorial jurisdiction. जानते हैं ना? डेफिनेटली जानते होंगे। इस केस स्टडी में भी कुछ ऐसा ही हुआ। एक मजदूर का हाथ काम करते वक्त कट गया।
या टांग कट गया, एक्सीडेंट हो गया। तो एक्सीडेंट होने के बाद मजदूर ने जहां पर वो रहता था उसके आसपास के कोर्ट में अपील या सॉरी केस फाइल कर दिया। कोर्ट ने देखा मजदूर का हाथ कट गया है, पैर कट गया है, एक्सीडेंट हो गया है, तो कोर्ट ने कंपनसेशन सेट कर दिया कि भैया एम्प्लॉयर, मजदूर का हाथ या पैर कटा है तुम्हारे यहां काम करते वक्त, तो तुम्हारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि तुम कंपनसेशन दो। एम्प्लॉयर ने बोला तुम कौन होता है बोलने वाला, तुम्हारा जुरिस्डिक्शन है ही नहीं। उसने अपील फाइल कर दिया। अपील फाइल करने पे अपीलेट बॉडी ने बोला भैया आपका जुरिस्डिक्शन नहीं है, है कोर्ट, तुमने जो ऑर्डर पास किया है ना उसको हटाओ। कोर्ट ने ध्यान ही नहीं दिया कि वो बेचारा आदमी का एक्सीडेंट हुआ है, उसकी टांग या हाथ कट गई है, वो हैंडीकैप हो गया है। कोर्ट ने सीधा बोला तुम्हारा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन नहीं है, कोर्ट तुम्हारा ऑर्डर नहीं मानेंगे। मैटर चला गया सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में। सुप्रीम कोर्ट ने बोला देखो दो चीज है, सबसे पहली बात, जिस कोर्ट ने इस ऑर्डर को सेट असाइड किया उसके पास तो दिल ही नहीं है कि जिस आदमी का इतना भयंकर एक्सीडेंट हुआ है वो अपनी लाइफ भर अब हैंडीकैप रहेगा, तुम इतना इनसेंसिटिव कैसे हो सकता है उसके प्रति, इस तरह का ऑर्डर। और नंबर टू, कोर्ट तुमको खुद ही नहीं पता कि जिस जुरिस्डिक्शनल एरिया में कोर्ट में केस फाइल हुआ था वो बिल्कुल सही फाइल हुआ था। तो पहला बात तो तुम एकदम पत्थर दिल आदमी है, दूसरा बात तुम्हारा टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन का कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है। और सुप्रीम कोर्ट ने उस ऑर्डर को वापस रिस्टोर किया और उस मजदूर को कंपनसेशन वापस देने को बोला। This was the case study of Mayan versus Mustafa and ANR. Pattern आप जानते हैं, अब क्या करना है आपको पता है। वीडियो को करिए pause and do the needful. चलिए अब आगे बढ़ते हैं, आ जाइए इस चैप्टर की लास्ट केस स्टडी में। ये बहुत इंपॉर्टेंट केस स्टडी है एंड there are high chances कि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। आ जाइए प्रकाश वर्सेस प्रकाश गुप्ता वर्सेस सेबी वाले केस स्टडी में। इस केस स्टडी में बताया जाता है regarding section 24A and 24B, regarding section 24A and 24B। यहां पे यह बोला जा रहा है कि कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस के लिए अगर मान लीजिए सिक्योरिटीज मार्केट का कोई केस चल रहा है और पार्टीज ने बोला कि साहब आप पनिशमेंट देने के जगह पे कंपाउंडिंग करवा दीजिए, यानी पैसा लेकर मैटर रफा दफा कर दीजिए या सलटा दीजिए, सेटलमेंट करवा दीजिए। तब यहां पर सवाल उठा, क्या कंपाउंडिंग करने के लिए सेबी का कंसेंट कंपलसरी है? यानी सेबी अगर कंसेंट देगा तो ही कंपाउंडिंग होगा, ऐसा है क्या? द अल्टीमेट जजमेंट सेड ऐसा बिल्कुल नहीं है। सेबी की ओपिनियन ली जाएगी और ओपिनियन को मानना कंपलसरी नहीं है। ध्यान दीजिएगा, in this particular case study we shall be talking about section 24A and section 24B। यहां पे साफ-साफ बोला गया, अगर केस चल रहा है और आपको कंपाउंडिंग करवाना है, then in that case SEBI का ओपिनियन लिया जाएगा, पर सेबी का जो कमेंट है, जो ओपिनियन है, वो मैंडेटरी नहीं है मानना। बॉडी चाहे तो सेबी का ओपिनियन को इग्नोर कर सकती है, provided they have valid reasons. Is that clear? Is the background clear? ये केस स्टडी इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने गाइडलाइंस भी दिए हैं इस कंपाउंडिंग और कंसेंट ऑर्डर को लेकर। तो यानी इस केस स्टडी को एकदम गौर से करना है because supreme court of India का गाइडलाइंस भी यहां पर दिया हुआ है। एक बात तो बहुत क्लियर है, आपने पढ़ा भी होगा, यहां पे भी पढ़ेंगे कि नॉर्मली वही सारे केसेस के कंपाउंडिंग किए जाते हैं जिसका नेचर प्राइवेट होगा और जहां पर public at large, society at large को नुकसान नहीं पहुंचेगा। कंपाउंडिंग तभी पॉसिबल है। कंपाउंडिंग पॉसिबल कब कब है, ध्यान देना रे बच्चा। सबसे पहली बात, जब वो प्राइवेट नेचर का होगा। Number two, public at large पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। अगर नेगेटिव पड़ेगा तो भैया कंपाउंडिंग नहीं करेंगे, मांडवली नहीं करेंगे, सेटलमेंट नहीं करेंगे। पर अगर पब्लिक एट लार्ज पे नहीं पड़ेगा कोई इंपैक्ट, कोई नेगेटिविटी नहीं है, तब पॉसिबल है ये हो जाए। अगेन मैं आपको बताना चाहूंगा, सेबी का ओपिनियन कंपलसरी नहीं होता मानना, पर अगर आप अवॉइड कर रहे हैं तो वैलिड ग्राउंड्स होने चाहिए। आइए देखिए, यहां पे हम लोग स्ट्रेट अवे आएंगे ये वाले पार्ट में जो मैंने आपको बताया था। In deciding on whether to compound an offence, a court does not just have to understand its effects on the parties before it, but also consider the effect it will have on the public. यानी पब्लिक पे क्या असर पड़ेगा ये ज्यादा जरूरी है देखना। आइए नीचे, Section 24B has provided for the exercise of powers by the central government to grant immunity from prosecution on the recommendation of SEBI. In contrast, section 24A is conspicuously silent in regarding to the consent of SEBI before the SAT or the case may be. The court before proceeding is pending can exercise the power. Hence, it is clear SEBI's consent cannot be mandatory before SAT or the court before which the proceeding is pending for exercising power of compounding under section 24A. The most important aspect. वापस से रिपीट करूंगा, सुनिएगा गौर से। सेक्शन 24A के अंडर में अगर कंपाउंडिंग करना है, सेक्शन 24A के अंडर में अगर कंपाउंडिंग करना है, ध्यान देना कि पब्लिक पे क्या इफेक्ट पड़ेगा वो तो देखना है, पब्लिक पे क्या इफेक्ट पड़ेगा वो तो देखना है। प्राइवेट नेचर का है तो कर सकते हैं, बट पब्लिक पे नेगेटिविटी है तो नहीं होगा। यहां पर जो येलो और ब्लू में हाईलाइटेड है, वापस पढ़िएगा, साफ साफ बोला है कि सेबी का ओपिनियन रिगार्डिंग कंपाउंडिंग करना है कि नहीं करना है वो कंपलसरी नहीं है। किसके किसके लिए कंपलसरी नहीं है? ना सैट के लिए कंपलसरी है, ना किसी कोर्ट के लिए कंपलसरी है, ना सैट के लिए कंपलसरी है, ना किसी कोर्ट के लिए कंपलसरी है। उसके बाद आते हैं नीचे के तरफ, यहां पर गाइडलाइंस दिया हुआ है। सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है, गाइडलाइंस जस्ट आप रीड करेंगे, बच्चा बोलेगा कि सर याद करना पड़ेगा क्या? अरे बुद्धू, एक बात तो क्लियर है, यहां पर कीवर्ड है consent order, section 24A, section 24B। ध्यान दो, यहां पर कीवर्ड क्या है? Consent order, section 24A, section 24B, compounding of offences, SEBI, court, SAT, not mandatory. So अगर आपको कोई केस स्टडी आया जहां पर ये कीवर्ड्स हों 24A, 24B, consent order, compounding of offence, SEBI, court, SAT, not mandatory, तो आपको संग संग ध्यान में आएगा कि सॉरी सप्लीमेंट में हमने ये वाला कवर किया है। सो अल्टीमेटली क्या होगा, आप स्ट्रेट अवे इस केस स्टडी में आएंगे और आपको गाइडलाइंस ऑटोमेटिकली दिख जाएगा, क्योंकि एग्जाम में तो ये डॉक्यूमेंट कैरी करना पड़ेगा ना, ओपन बुक एग्जाम है तो जैसा देश वैसा भेष। अगर स्मार्ट अप्रोच नहीं लगाओगे तो गधा खटनी में नंबर आएगा तो जरूरी बिल्कुल नहीं है। तो यहां पे अभी क्या करना है, सबसे पहले स्क्रीन पर जो कीवर्ड दिख रहा है उसे आप मैट में लिख लेंगे।
फिर मार्किंग जो दी है उसको रीड करेंगे। ऑलरेडी सब कुछ समझाना हो चुका है और यहां पर और कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना। इंडेक्स मैंने अपडेट कर दिया है, जस्ट रीड करो, डिस्कशन जो किया है उसको रिकॉल करो, रीड करने के बाद डिस्कशन और रीडिंग पार्ट को मिलाओ, and that will be all. So इस चैप्टर में यही था हमारा लास्ट केस स्टडी। तो वीडियो को करना है पॉज, पहले कीवर्ड्स को लिखेंगे, उसके बाद कीवर्ड्स पढ़ेंगे, मार्किंग पढ़ेंगे और इंडेक्स पढ़ेंगे। जितना बता दिया है उतना काफी है। फटाफट चलिए तब आगे बढ़ते हैं अगले चैप्टर के तरफ। आते हैं on the chapter lesson 4, that is insolvency law. आ जाइए केस नंबर 2 पे, that is the case of National Spot Exchange Limited versus Anil Kohli. यानी मेरे डॉक्यूमेंट का चैप्टर है इंसॉल्वेंसी लॉ और वहां पे हम लोग आएंगे अनिल कोहली वाले केस में। अब देखिए यहां पे क्या बताया है। यहां पे कहता है insolvency and bankruptcy code 116 section 61 appeals limitation period, power of NCLAT to condone the delay, delay of 44 days in filing appeal. NCLAT refused to condone the delay, whether correct held? The answer is yes. अब यहां पर क्या हो रहा है सुनिएगा। जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी कोई फोरम, कोई कोर्ट कोई ऑर्डर पास करता है और जिस पार्टी के अगेंस्ट पास हो रहा है या कोई भी पार्टी उस ऑर्डर से खुश नहीं है, they are aggrieved, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग अपील फाइल करते हैं। अपील कहां फाइल होगा? टू अ सुपीरियर अथॉरिटी। यानी अगर एनसीएलटी ऑर्डर पास कर रहा है तो अपील कहां फाइल होगा? एनसीएलएटी में। अब यहां पर क्या हुआ, जिस पार्टी ने अपील फाइल किया उस पार्टी ने डिले कर दिया अपील फाइल करने में, यानी लेट हो गया अपील फाइल करने में as per the number of days given in law. यानी लॉ में जितना दिन दिया हुआ था कि इतने दिन के अंदर अपील फाइल करना है, उससे ज्यादा दिन लग गया और अपील फाइल नहीं किया और काफी दिन बाद अपील फाइल किया गया। नॉर्मली तो हम लोग जानते ही हैं कि सर जितना नंबर ऑफ डेज लॉ में दिया रहता है अगर उससे ज्यादा डिले होता है तो पार्टी को रीजन बताना पड़ता है।
अगर अथॉरिटी को रीजन सफिशिएंट लगेगा, जेन्युइन लगेगा, तो भैया उसका अपील एक्सेप्ट कर लेंगे, यानी डिले को कंडोन कर लेंगे। ये कोई नया कंसेप्ट नहीं है। कंडोनेशन ऑफ डिले के बारे में आपने जगह-जगह अलग-अलग एक्ट में सुना होगा, पर इस केस में देखा गया कि 44 दिन का डिले हुआ है और 44 दिन के डिले के बाद जब अपील फाइल करने गए, एनसीएलएटी ने मना कर दिया कि भैया आपका अपील हम एक्सेप्ट नहीं करेंगे। तो आप बोलेंगे कि सर सफिशिएंट रीजन नहीं होगा, रीजन गलत होगा इस पर्टिकुलर केस में, बल्कि ऐसा नहीं हुआ। दिक्कत कहां हुई सुनिएगा गौर से। एज पर सेक्शन 61 आपको 30 दिन के अंदर अपील फाइल करना पड़ता है। गौर से सुनना बच्चा, एज पर 60, 61 आपको 30 दिन के अंदर अपील फाइल करना पड़ता है। This is the normal time limit within which we are required to file the appeal. अगर मान लो 30 दिन के अंदर आपने फाइल नहीं किया, 30 दिन के अंदर आपने फाइल नहीं किया, तो आपको एडिशनल 15 दिन मिलते हैं। ये एडिशनल 15 दिन के अंदर आपको अपील फाइल करनी पड़ेगी और आपको रीजन बताना पड़ेगा कि डिले हुआ तो हुआ क्यों। तो यहां पे क्या देखा गया कि 45 डेज तक का टाइम लिमिट है विथ सफिशिएंट रीजन। अब आप बोलेंगे सर अगर 45 डेज तक का टाइम लिमिट है, यहां पर तो 44 डेज का डिले है, तब कैसे मना कर दिया, ये समझ में नहीं आया। अरे बेटा एडिशनल डेज 15 है और यहां पर एडिशनल डे इन्होंने 44 ले लिया, यानी ओवरऑल अगर देखा जाए it was more than that. तो डेफिनेटली एनसीएलएटी के पास पावर नहीं है कि वो 45 दिन यानी 30 प्लस 15 के बियॉन्ड जाकर किसी भी अपील को एक्सेप्ट कर ले। अगर वो किसी भी अपील को इसके बियॉन्ड जाकर एक्सेप्ट करेगी तो भैया लॉ के ऊपर चली जाएगी और लॉ के ऊपर कुछ नहीं होता। This was the case study of National Spot Exchange Limited versus Anil Kohli. Am I clear to everyone? तो अब क्या करना है, मार्किंग ऑलरेडी मैंने की हुई है, टेंशन वाली बात नहीं है। सुपर मास्टर इंडेक्स अपडेटेड है, भरा हुआ है। आप क्या करेंगे, वीडियो को करेंगे पॉज और एक बार यहां से केस स्टडी को पढ़ेंगे मार्किंग के साथ, प्लस इंडेक्स को रेफर करेंगे। फटाफट वीडियो को पॉज करिए और इसे कवर करें।
I believe आप लोगों ने वीडियो पॉज करके केस स्टडी भी पढ़ लिया और इंडेक्स को भी रेफर कर लिया। अब आते हैं अगली केस स्टडी की तरफ। जो अगली केस स्टडी है वो है Orator Marketing Private Limited versus Samtech Design Private Limited. फटाफट इसमें आ जाइए। अब इस केस स्टडी में क्या हुआ गौर से सुनिएगा। समरी वाला पार्ट देखते हैं। Insolvency and Bankruptcy Code 2016 section 7 interest free loan. ध्यान देना, लोन तो दिया गया है पर यह इंटरेस्ट फ्री है, इस पे कोई ब्याज नहीं ले रहा है क्रेडिटर। वेरी इंपॉर्टेंट फ्रेज, ध्यान दीजिएगा, इसी के आसपास केस घूमेगा। Non payment thereof lending filing CIRP application, NCLT and NCLAT dismisses the application on the ground that it is an interest-free loan and the applicant is not a financial creditor. यानी समरी को देखकर समझ में आया कि सर दिक्कत क्या है। मान लो ए ने लोन दिया बी को, सो ए क्या हो गया क्रेडिटर, बी क्या हो गया डेटर। ए ने लोन दिया बी को, ए क्या हो गया क्रेडिटर, बी क्या हो गया डेटर। एकदम क्लियर कट है, लोन दिया है भैया, ये क्रेडिटर ये डेटर। यहां पे क्या हुआ, छोटा सा ट्रिक कि ये जो लोन है ये इंटरेस्ट फ्री है। अब मेरा पहला सवाल यह है कि अगर कोई आदमी किसी को लोन देता है, भले ही इंटरेस्ट फ्री हो, यानी ब्याज नहीं ले रहे हैं, तो इसका मतलब क्या है, ये लोन लोन नहीं है क्या, ये क्रेडिटर क्रेडिटर नहीं है क्या, और ये डेटर डेटर नहीं है क्या? क्या अगर लोन इंटरेस्ट फ्री हुआ तो लाइबिलिटी नहीं होता है ये? ये पहला सवाल है। अगर कॉमन सेंस लगाया जाए, आप बोलेंगे सर लोन तो लोन होता है, चाहे इंटरेस्ट ले रहे हो या इंटरेस्ट ना ले रहे हो, एकदम परफेक्ट। इस पर्टिकुलर केस में सुप्रीम कोर्ट ने भी यही बोला और यहां पर फाइनेंशियल डेट का डेफिनेशन को रेफर किया। ध्यान दीजिएगा, इस पर्टिकुलर केस में फाइनेंशियल डेट का डेफिनेशन को रेफर किया एंड अल्टीमेटली यही बोला लोन लोन है, चाहे इंटरेस्ट चार्ज करे या ना करे। तो इन दिस केस जो एप्लीकेशन है सीआईआरपी का अंडर सेक्शन 7, वो एप्लीकेशन एक्सेप्ट करना बनता है। एनसीएलटी एंड एनसीएलएटी ने डिसमिस करके गलत किया। Am I clear to everyone? आइए फटाफट।
देखिए यहां पर स्ट्रेट अवे यहां पर हमने रेफर किया the definition of financial debt. देखिए क्या बोलता है, the definition of financial debt in section 58 of the IBC has been quoted above. Section 58 defines financial debt to mean a debt along with interest if any. यानी लैंग्वेज से ही क्लियर है, debt along with interest if any, तो यानी इंटरेस्ट नहीं भी होगा तब भी लोन अमाउंट प्रिंसिपल अमाउंट को एक क्रेडिट ही मानेंगे जो ए ने बी को दिया। Is that clear to everyone? तो यहां पे हमने क्या देखा, the ultimate conclusion of this case study, कि लोन चाहे इंटरेस्ट के साथ हो या इंटरेस्ट फ्री हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। फाइनेंशियल क्रेडिटर फाइनेंशियल क्रेडिटर कहलाता है, डेटर डेटर कहलाता है, और ये जो प्रिंसिपल अमाउंट है वो लोन ही है, वो लाइबिलिटी ही है, भले ही वो इंटरेस्ट फ्री क्यों ना हो। This was the case of Orator Marketing Private Limited. तो अब करना क्या है, कुछ तो है नहीं, मार्किंग दिया हुआ है, इंडेक्स भरा हुआ है, वीडियो को करो पॉज और एक बार इस केस स्टडी को पढ़ो फटाफट, देन उसके बाद अगली केस स्टडी में चलेंगे। जल्दी जल्दी करें गाइस। चलिए, दैट्स ग्रेट। ये केस स्टडी भी पढ़ना और इंडेक्स देखना हो गया है। वापस से याद दिलाऊंगा कि आपके ओपन बुक एग्जाम में आप किसी भी तरह का डिवाइस डिजिटल वाला लेके नहीं जा सकते, आपको हार्ड कॉपी लेके ही जाना होगा। तो ये जो मार्किंग वाला डॉक्यूमेंट है, इंडेक्स वाला डॉक्यूमेंट है, उसे निकालना ना भूलें, उसको याद से प्रिंट आउट जरूर निकाल लें। तो चलिए बढ़ते हैं अपने अगले केस स्टडी की तरफ। अगला केस स्टडी है Resurgent Arc Private Limited versus, give me a minute, sorry for the interruption. So case study है India Resurgent Arc Private Limited versus Amit Metallics Limited. अब देखिए इस केस स्टडी में क्या होता है। यहां पर अपने बात करने वाले हैं कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स को लेकर। जैसा कि आप जानते हैं कि कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स का भी एक्टिव रोल होता है इंसॉल्वेंसी के प्रोसेस में, राइट? और यहां पर उसी के बारे में बात होगी। आइए देखते हैं सीओसी को लेकर क्या बोला गया है। सबसे पहले आइए इस वाले पोर्शन में।
कहता है section 30 of the code dealing with the process relating to submission of a resolution plan. यानी हम अपने बात कर रहे हैं कि जो रेजोल्यूशन प्लान जमा होता है इंसॉल्वेंसी में रहता है ना, मैनेजमेंट कैसे होगा, रेवेन्यू का क्या होगा, खर्चा कैसे मैनेज करेंगे, कैसे रीपेमेंट होगा, ये जो पूरा प्रोसेस है उसका अप्रूवल लगता है, डिजाइनिंग होता है, उसके बारे में यहां पर बताया जा रहा है। Its consideration and approval by the committee of creditors and its submission to the adjudicating authority for approval. So here we are mostly concentrating on section 30. ध्यान देना एकदम, सेक्शन 30 के बारे में अपने बात कर रहे हैं। आइए नीचे, अब यहां पर कहता है कि जब आप लॉ के बारे में बात करते हैं, लॉ सिर्फ चेक करता है कि रेजोल्यूशन प्लान लॉ के स्पेसिफिकेशन के हिसाब से बना है कि नहीं, और जो जो लॉ में कहा गया है उसको फॉलो किया गया है कि नहीं। I am repeating, check क्या करना है अबाउट द लीगल कैरेक्टर। आपको चेक करना है कि जो रेजोल्यूशन प्लान है वो लॉ के हिसाब से बना है कि नहीं, प्रोविजंस को फॉलो किया गया है कि नहीं, वगैरह वगैरह। आप डिटेल्ड एनालिसिस में नहीं जाएंगे लॉ को एक्सप्लेन करने के लिए। आपको बेसिक एंड मेजर प्रोविजंस देखने हैं कि भैया जो जो लॉ में लिखा गया है, जो जो टाइम लिमिट दिया गया है, जो जो पैटर्न बोला गया है, जो जो अप्रोच बोला गया है, वो सब दिया गया है कि नहीं, आपको वही चेक करना है। आप उसको स्ट्रेच करके ज्यादा डिटेलिंग में नहीं जाएंगे। तो सर रेजोल्यूशन प्लान कैसे बनेगा? रेजोल्यूशन प्लान बनेगा on the basis of commercial understanding, common sense of COC. यानी लॉ बोलता है भैया चेक कर लो लॉ के हिसाब से आपने ढांचा रेडी किया है कि नहीं, टाइम लिमिट्स देखा है कि नहीं, पैटर्न्स देखा है कि नहीं, कुछ स्पेसिफिकेशन अगर है वो आया है कि नहीं। पर आप डिटेलिंग में मत चले जाना पूरा प्लान बनाने में। आपको किस पे रिलाई करना है? आपको रिलाई करना है on the common sense, on the commercial application of COC. यहां पर अब बोला जा रहा है कि मान लो अगर एक सीओसी बोलता है, सॉरी, अगर एक क्रेडिटर बोलता है कि मेरे को ना और पैसा चाहिए, मेरे को ठीक से पैसा नहीं मिल रहा, लॉ बोलता है उस क्रेडिटर को पहले चुप कराओ। हमको यह चेक करना है कि जो जजमेंट लिया गया है, अगर उस जजमेंट के हिसाब से डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पेमेंट इक्वल है, फेयर है, इक्वल नहीं भी हो सकता है पर फेयर है, जिसको जितना मिलना है उतना मिल रहा है, वेदर इन रियल टर्म्स और whether in proportion basis. I repeat, जिसको जितना मिलना है उतना मिल रहा है, वेदर इन रियल टर्म्स और इन प्रोपोर्शन बेसिस, तो भैया आपका प्लान परफेक्ट है, आपका लीगल कैरेक्टर परफेक्ट है, आपका कॉमन सेंस और commercial application of COC perfect है। अगर फेयर है, सबको जितना मिलना है, जितना डिजर्विंग है उतना मिल रहा है, तो कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहां पर एक और पॉइंटर है जो इस केस स्टडी में आपको दिखेगा, बताता है कि मान लो क्रेडिटर ए के पास, क्रेडिटर ए के पास 12 करोड़ का सिक्योरिटी एसेट पड़ा हुआ है, 12 करोड़ का सिक्योरिटी एसेट पड़ा हुआ है और ए को कंपनी से मिलना है 3 करोड़। 12 करोड़ का सिक्योरिटी एसेट पड़ा है और ए को कंपनी से मिलना है 3 करोड़, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा ए पूरा 12 करोड़ हजम कर जाएगा या इस्तेमाल कर लेगा। भले ही उसके पास 12 करोड़ का सिक्योरिटी इंटरेस्ट हो, उसको जितना मिलना है उतना ही मिलेगा, बाकी वापस करना पड़ेगा। Is that clear? तो हम लोग बात कर रहे थे सेक्शन 30 ऑफ द आईबीसी के बारे में रिगार्डिंग रेजोल्यूशन प्लान। क्या जाना कि भैया देखिए, लॉ में जो लिखा है, लीगल प्रोविजंस जो हैं उसको फॉलो करके आपको रेजोल्यूशन प्लान बनाना पड़ता है, जो प्रोसेस है फॉलो करना पड़ेगा। पर जो डिटेलिंग है, जो एक्सप्लेनेशन है, जो इंक्लूजन है, लॉ को ज्यादा खींचो मत। वहां पे किसका बुद्धि लगेगा? सीओसी का, कॉमन सेंस, आपका कमर्शियल एप्लीकेशन। यहां पे एक और बात बोली गई, अगर क्रेडिटर्स को फेयर मिल रहा है, अच्छा माने अनफेयर नहीं है द पेमेंट पोर्शन, तो भैया आप किसी भी तरह का इशू क्रिएट नहीं कर सकते। आप जबरदस्ती ये नहीं बोल सकते I am not satisfied, I want more money, नहीं चलेगा। फेयर डिस्ट्रीब्यूशन इज इंपॉर्टेंट कि अगर एक्चुअल अमाउंट नहीं भी मिल रहा हो पर प्रोपोर्शन में जो डिवीजन है अगर वो फेयर है तब भी ठीक है। अगर एक्चुअल अमाउंट नहीं मिल रहा हो, अगर प्रोपोर्शन में डिवीजन में जो अमाउंट मिल रहा है अगर वो भी सही है तब भी ठीक है। And at last but not the least, अगर किसी क्रेडिटर के पास सिक्योरिटी इंटरेस्ट उसके रिसीवेबल से ज्यादा हो, उसको उतना ही मिलेगा जितना वो हकदार है, जितना वो एंटाइटल्ड है। जरूरत से ज्यादा उसके पास पड़ा है, इसका मतलब ये नहीं है वो पूरा माल उसका हो गया।
So this was the case study of India Resurgent Arc Private Limited. एकदम परफेक्ट, समझ में आ गया। पैटर्न आप जानते हैं, फटाफट वीडियो को पॉज करिए और केस स्टडी को पढ़ें और इंडेक्स को पढ़ें फटाफट। तो चलिए आते हैं अपने लास्ट चैप्टर में, which is supposed to be the first chapter of the subject, that is company and other corporate laws. आते हैं on the first case study, that is Ravindranath Bajpayee versus Mangalore Special Economic Zone. अब इस केस स्टडी में कुछ बेसिक पुरानी बातें हमको याद करनी है और रिवाइज करनी है। वो बातें क्या हैं देखिए एक बार। आपने सुना होगा सेपरेट लीगल एंटिटी वाला टर्म, आपने सुना होगा कॉर्पोरेट वेल वाला टर्म, आपने सुना होगा परपेचुअल सक्सेशन वाला टर्म। अब सेपरेट लीगल एंटिटी क्या बोलता है कि सर कंपनी अलग है, मैनेजमेंट अलग, कंपनी चाहे तो अपने नाम पर सू कर सकती है या कोई कंपनी के नाम पर सू कर सकता है, वो खुद के नाम पे प्रॉपर्टी होल्ड कर सकती है और खुद ही अपने नाम पे ट्रांजैक्शंस में एंटर कर सकती है, which was very much different in case of partnership firm. ये हम बचपन से ये बात जानते हैं। और उसके अलावा हम ये भी जानते हैं that a company is a legal person, artificial legal person, और हम लोग नेचुरल पर्सन हैं। Company is not a natural person, यानी कंपनी के नाम पे सब होगा और जो उसका मैनेजमेंट है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, वो कंपनी के बिहाफ में काम करते हैं। क्योंकि कंपनी नेचुरल पर्सन नहीं है तो कंपनी के डायरेक्टर्स उसके बिहाफ में काम करते हैं। ये अपने बचपन से जानते हैं। फाइनल लेवल में आने के बाद ये सब तो ऑलरेडी पता होता है। इस पर्टिकुलर केस में क्या हुआ मैं आपको बताता हूं कि कंपनी मान लो एबीसी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में से एमडी और मिस्टर एक्स, राइट, ये लोग कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहे थे एक ट्रांजैक्शन में।
जाहिर सी बात है ट्रांजैक्शन कंपनी के नाम पे हो रहा था, एबीसी के नाम पे, but ABC company legal person है, आर्टिफिशियल पर्सन है, तो उसके बिहाफ में नेचुरल पर्सन ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व थे। कुछ गड़बड़ हो गई एंड सामने वाली पार्टी को लॉस सहना पड़ा। कुछ गड़बड़ हो गई और सामने वाली पार्टी को लॉस सहना पड़ा। अब इसी बात पर सामने वाली पार्टी ने बोला, भैया कंपनी की तो लायबिलिटी है, पर साथ में ये जो एमडी सर हैं, मिस्टर एक्स हैं, जो कंपनी के बिहाफ में इन्वॉल्व थे, इनकी भी लायबिलिटी बनती है, इनको भी पकड़िए, इनसे भी पैसा वसूलिए। इस बात पे सवाल आया कि क्या डायरेक्टर्स की लायबिलिटी स्टार्टिंग से ही आ जाएगी, जहां पर उनकी गलती नहीं है, जस्ट ये बात है कि उनका नाम डॉक्यूमेंट में इन्वॉल्व है। The question is very simple, can a company director be held to be vicariously liable for offence committed by the company? The word is vicariously liable, यानी स्टार्टिंग से जीरो पॉइंट से they are personally liable for the offence committed by the company. Is it so? आप बोलेंगे ऐसा बिल्कुल नहीं है सर, क्योंकि बचपन से हमने यही पढ़ा है कि जो लायबिलिटी है वो कंपनी की है, इंडिविजुअल कैपेसिटी में डायरेक्टर्स की लायबिलिटी नहीं होती। अगर विकेरियसली लायबिलिटी होती तो कोई आदमी डायरेक्टर बनने को रेडी होता? सबको यही लगता गलती करूं या ना करूं, मेरे को तो आके पकड़ लेंगे। तो लॉ ने भी यही बोला कि जब तक पर्सनल गलती ना हो, individual fraud, individual negativity, individual बदमाशी ना हो, ना कि इंडिविजुअल बेसिस पे आपका कोई लायबिलिटी जनरेट हुआ हो, तब तक डायरेक्टर्स को विकेरियस लायबल में नहीं लाया जाएगा। कंपनी की गलती है, कंपनी समझेगा, कंपनी पेमेंट करेगा। पर अगर ये देखा जाएगा कि जानबूझ के बदमाशी की गई है, फ्रॉड किया गया है, ऑफेंस कमिट किया गया है, तब भैया डायरेक्टर तुम वो जो कॉर्पोरेट वेल बना के रखा है ना, शील्ड बना के रखा है, उसको हटा दिया जाएगा और जो पर्सनली जो इन्वॉल्व हैं इस बदमाशी में उसे पकड़ा जाएगा। तो अल्टीमेटली यहां पर क्या बोला, can a company director be held be vicariously liable for offence committed by the company? The answer will be no. Is that clear to everyone? आप देख पाएंगे, सबसे पहले इस पोर्शन को रीड करें जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, रीड करें वाला पार्ट।
एकदम डन, एकदम क्लियर। अब क्या करना है, वीडियो को करना है पॉज, ये केस स्टडी और इंडेक्स को एक बार रीड करो। वापस से बता दूं, ये सारे डॉक्यूमेंट्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में दिए हुए हैं, चाहे वो मेन डॉक्यूमेंट हो इसका या फिर सुपर मास्टर इंडेक्स का एक्सट्रैक्ट। फटाफट स्टार्ट करें, पढ़ना चालू करें। ध्यान रखिएगा, लास्ट में एकदम बताया गया है इन द डिसीजन वाला पार्ट कि विकेरियसली लायबल नहीं होंगे। लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल्थ तब होगा जब आपने पर्सनली कोई बदमाशी की है इंडिविजुअल कैपेसिटी में। जल्दी जल्दी पॉज करें और इसे एक बार रीड करें। चलिए, I believe आप लोगों ने वीडियो को पॉज किया और इंडेक्स से पढ़ लिया है। इस पर्टिकुलर केस स्टडी में जो मेजर क्रक्स है, जो मेजर अंडरस्टैंडिंग एंड आउटकम है, वो डिसीजन वाले पार्ट से आएगा, ना कि ब्रीफ फैक्ट वाले पार्ट से, क्योंकि कहानी कॉम्प्लेक्स हो सकती है, ऊपर नीचे चीजें हो सकती हैं, पर क्वेश्चन यही है क्या डायरेक्टर विकेरियसली लायबल होगा, और उसका अल्टीमेट आंसर डिसीजन वाले पार्ट में प्रॉपरली एक्सप्लेन किया गया है। तो चलिए बढ़ते हैं अब अगले तरफ, that is Vijaya Sai poultry private limited versus Vemulapalli Sai Paramila and others. अब इस केस स्टडी में क्या होता है कि एनसीएलटी फॉरेंसिक ऑडिट करने का ऑर्डर दे देती है। एनसीएलटी फॉरेंसिक ऑडिट करने का ऑर्डर दे देती है एंड अल्टीमेटली ये देखा जाता है कि एनसीएलटी ने जो ऑर्डर दिया दैट इज विदाउट रीजन। इस पर्टिकुलर केस स्टडी में साफ-साफ बोला जाता है, गौर से सुनना, द मेन थिंग कि अगर आप फॉरेंसिक ऑडिट का ऑर्डर दे रहे हैं या डायरेक्शन दे रहे हैं, सफिशिएंट रीजन होना जरूरी है, सफिशिएंट एविडेंस होना जरूरी है। दो चीजें, सफिशिएंट रीजन होना जरूरी है, सफिशिएंट, अ, एविडेंस होना जरूरी है। अगर आपके पास दोनों नहीं है तो भैया आप जो फॉरेंसिक ऑडिट करने बोल रहे हैं, चाहे जितना भी पुराना क्यों ना हो, नहीं माना जाएगा। This was the case study of Vemulapalli Sai Paramila.
फटाफट करना वही है जो मैं हम लोग हमेशा करते हैं इस वीडियो अपडेट में। वीडियो को करिए पॉज, केस स्टडी को पढ़िए, मार्किंग को देखिए और इंडेक्स को करिए रीड। यानी फॉरेंसिक ऑडिट करने के लिए रीजन एंड एविडेंस दोनों होना जरूरी है और उसी के बेसिस पे ये ऑर्डर दिया जा सकता है। चलिए, I believe आपने पॉज करके छोटा सा केस स्टडी पढ़ लिया है। अब बढ़ते हैं एक बहुत इंपॉर्टेंट केस स्टडी की तरफ, और मेरा मानना है कि चांसेस है ये क्वेश्चन अपकमिंग एग्जामिनेशन में आ सकता है, चाहे जून हो या दिसंबर 2022। आते हैं इस चैप्टर के सबसे लास्ट केस स्टडी में। डेफिनेटली ऐसा आप देख पा रहे हैं, मैंने सारे केस स्टडीज में मार्किंग भी करी है और इंडेक्स को अपडेट भी किया है, यानी आपको अपने से कुछ करने का दरकार नहीं है। अगर कोई केस स्टडी हम लोग क्लास में कवर नहीं कर रहे हैं एक या दो, आप खुद से भी उसको कर पाएंगे। आज ये नीचे the last case study of this chapter. <clears throat> The case study is of Brilio Technologies Private Limited. यहां पे अपने बात करने वाले हैं रिडक्शन ऑफ शेयर कैपिटल को लेकर। Very important topic for the upcoming examination. खाली MDCS के पॉइंट ऑफ व्यू से भी नहीं, बल्कि आपके अलग-अलग सब्जेक्ट्स में भी। आइए फटाफट ब्रिलियो टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड वाले केस स्टडी में सबसे पहले देखो, यहां पर कहता है सेक्शन 66 के रेफरेंस से अपने पढ़ने वाले हैं। यहां पर क्या हुआ, रिडक्शन करने के लिए ऑफ द कैपिटल कंपनी ने नॉन प्रमोटर होल्डिंग से रिडक्शन करना चाहा। सबसे पहला पॉइंटर समझ लो, कंपनी चाहती है शेयर कैपिटल में रिडक्शन लाने का। कंपनी क्या चाहती है, शेयर कैपिटल में रिडक्शन लाना है, और इस रिडक्शन को कंप्लीट करने के लिए कंपनी ने नॉन प्रमोटर होल्डिंग को ऑप्ट किया। कंपनी ने नॉन प्रमोटर होल्डिंग को ऑप्ट किया, और ये पूरा जो झमेला है ये इसी बेसिस पे है कि वेदर सेक्शन 66 में कवर होगा कि नहीं होगा, whether reduction of share capital also attracts buyback वाला पोर्शन, यहां पर क्रेडिटर्स का कंसेंट नहीं मिला है उसको लेके भी लफड़ा हुआ। आइए देखते हैं इस केस स्टडी में अल्टीमेटली क्या होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, जो अलग-अलग मार्किंग मैंने आपको डॉक्यूमेंट में दी है उसको रेफर करेंगे, ताकि एक एक पॉइंटर, एक एक क्वेश्चन अकॉर्डिंगली रिजॉल्व होता चले। तो जैसे जैसे मैं लाइन या पेज चेंज करते जाऊंगा आप भी साथ में करते चलिएगा। देखिए जैसा कि मैंने बताया, they wanted to reduce the equity share capital from non promoter equity share holders. इस पर्टिकुलर केस स्टडी में ये वैल्यूज का फिलहाल कोई मतलब नहीं है, तो आप माथा मत लगाना, खाली कीवर्ड्स पे ध्यान दो, खाली मार्किंग पे ध्यान दो। तो मार्किंग क्या बोल रही है? Reduction of equity share capital करना है। कैसे करना चाह रही है कंपनी? नॉन प्रमोटर होल्डिंग के बेसिस पे। आइए नीचे इस वाले पार्ट में यहां प्रोविजन के बारे में कोट किया गया है। Selective reduction in equity share capital to a particular group involving non promoter share holder and bringing the company as a wholly owned subsidiary of its current holding company and also return excess of capital to them. This is an arrangement between the company and shareholder or a class of them, hence it is not covered under section 66 of the Act. अब इंटरेस्टिंगली देखो, जो स्टार्टिंग के तरफ हमने पढ़ा कि कंपनी क्या करना चाह रही है, रिडक्शन ऑफ शेयर कैपिटल, किससे? नॉन प्रमोटर शेयर होल्डिंग से। तो उसके लिए क्या बोला गया, पहले तो ये बात समझो कि सेक्शन 66 में ये कवर नहीं होगा। जिस क्लास ऑफ शेयर्स की बात कर रहे हैं, नॉन प्रमोटर होल्डिंग की बात कर रहे हैं, रिडक्शन ऑफ शेयर कैपिटल करना है, उस पर्टिकुलर अरेंजमेंट और ट्रांजैक्शन का जो एप्लीकेशन है वो सेक्शन 66 में नहीं आएगा। Number one. However the case may be covered under section 230 232। यानी हमने यहां पे क्या देखा, देखो रे बच्चा कि सेक्शन 66 में एप्लीकेबल नहीं है, 230 232 में ये एप्लीकेबल होगा। Where in compromise or arrangement between the company and its creditor or any class of them or between a company and its member or any class of them is permissible. तो यहां पे हमने क्या देखा कि मोटा मोटी जो प्रेजेंट केस का सिनेरियो है वो 230 और 232 में आएगा, सेक्शन 66 में नहीं आएगा। एकदम क्लियर? कहीं अगर दिक्कत लग रही हो तो पॉज करके शुरू से लेकर यहां तक एक बार आप रीड कर सकते हैं, और अगर सॉर्टेड है तो भैया पॉज मत करना, आगे चलते चलो। अब यहां पर देखो रीजन के साथ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। This case study is very simple and easy to understand. क्यों? बिकॉज क्वेश्चन आंसर फॉर्म में यहां पर केस स्टडी बनाया गया है, आर्ग्यूमेंट्स भी यहीं पर दिया हुआ है, सिंपल लैंग्वेज में है, दिक्कत नहीं आएगी। आइए देखते हैं क्या बोलता है। The grounds of dismissal of the petition and issues raised by the respondent were answered by the appellate tribunal. Please try to understand, NCLT ने पर्टिकुलर अरेंजमेंट को कैंसिल कर दिया, अपील होके मैटर आया एनसीएलटी में।
ध्यान दीजिएगा, ये जो ऑर्डर पास किया गया है ये एनसीएलएटी का है। मैंने बार-बार एक चीजें बताई हैं, ब्रीफ फैक्ट जो केस स्टडी में दिया रहता है that is not the ultimate judgement. ये तो कॉमन सेंस से भी आप जानते हैं। अल्टीमेट जजमेंट कंक्लूजन कहां आता है? रीजन में, डिस्क्रिप्शन में, डिस्कस में। तो अभी हम लोग जो पढ़ने वाले हैं that's the ultimate conclusion and that's the ultimate answer for the questions. ध्यान दीजिएगा, आइए नीचे। No proper genuine reason has been given for reduction of share capital. ये सबसे पहला प्रॉब्लम था एनसीएलटी को कि भैया तुम सेक्शन 66 या किसी के अंडर में भी 230, 232 में जो रिडक्शन ऑफ शेयर कैपिटल करना चाह रहे हो उसका तुमने जेन्युइन रीजन नहीं दिया, और जब जेन्युइन रीजन नहीं दिया है तो हम एक्सेप्ट कैसे करेंगे, हमको तो कैंसिल करना ही था। अब देखो एनसीएलटी ने क्या बोला, एनसीएलटी ने तो डिसमिस कर दिया, ये रीजन नहीं है, हम क्यों माने। The non promoter shareholders requested the company to provide them an opportunity to dispose of their shareholding in the petitioner company. यानी जो नॉन प्रमोटर शेयर होल्डर है उसने रिक्वेस्ट किया था कि भैया हमको मौका दो कि हमको अपना शेयर को निकालना है। There is no law that a company can reduce its share capital only to reduce any kind of accumulated losses. With the aforesaid cannot be said that appellant company has not given any genuine reason for reduction of share capital. यानी पहला क्वेश्चन में हमने क्या देखा? पहला क्वेश्चन में हमने देखा कि एनसीएलटी बोला अरे भैया रीजन तो दो, रिडक्शन ऑफ शेयर कैपिटल क्यों करना है। तो कंपनी ने तो कुछ बोला नहीं ठीक से, तो एनसीएलटी बोला डिसमिस, हमको मानना ही नहीं है। एनसीएलटी बोला एनसीएलटी यू आर रॉन्ग। सबसे पहली बात, लॉ में कहीं नहीं लिखा है कि भैया अगर मेरे को एक्यूमुलेटेड लॉसेस को ट्रीट करना है तभी हम रिडक्शन कर सकते हैं। It can be any reason. और कंपनी ने जब बोला कि नॉन प्रमोटर शेयर होल्डर्स ने आके बोला हमको मौका दीजिए, हमको अपॉर्चुनिटी दीजिए एग्जिट करने का, ये भी तो एक रीजन है। तुम जबरदस्ती एक्यूमुलेटेड लॉसेस का प्रेजेंस ना होने के कारण डिसमिस कैसे कर दिए? NCLT you are wrong, it has to be removed और सेट असाइड। पहला आंसर सॉर्टेड। अगला पार्ट बोलता है कंसेंट एफिडेविट क्रेडिटर्स का नहीं मिला, यानी आप रिडक्शन ऑफ शेयर कैपिटल लेके आए और यहां पर देखा गया आपके डॉक्यूमेंट्स के बीच में कंसेंट फ्रॉम द क्रेडिटर्स नहीं था, यानी they have not given no objection document. तो बिना उनके डॉक्यूमेंट के काम कैसे होगा? देखो इसका आंसर क्या बोला NCLT.
After service of notice no representation has been received from the creditors within 3 months. यानी कंपनी ने प्रॉपर तरीके से नोटिस भेजा और उनको बताया ऐसा ऐसा हो रहा है। 3 महीना गुजर गया, कोई क्रेडिटर कुछ नहीं बोला, सब चुप थे। नीचे आओ। Thus we are of the view that the observation of LTT tribunal in para 11 of the impugned order is wrong. तो यहां क्या बोलता है, therefore as per proviso 66(2 of the act it shall be presumed that there has been no objection to reduction. यानी एनसीएलएटी बोला कि अगर कोई क्रेडिटर ऑब्जेक्शन किया ही नहीं तो दिक्कत क्या है, हमने प्रॉपर नोटिस भेजा, प्रॉपर तरीके से उनको मिला, 3 महीना निकल गया, किसी ने कुछ बोला ही नहीं। जब कोई कुछ नहीं बोलेगा तो मैं क्या हाथ में हाथ धरे बैठा रहूंगा? तो हम लोग क्या अज्यूम कर लिए, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। एकदम क्लियर। सो ये बोलना कंसेंट ऑफ क्रेडिटर्स नहीं आया एनसीएलटी और इसलिए डिसमिस कर रहे हैं, तुम गलत हो। नोटिस तो गया था, क्रेडिटर्स ने रिप्लाई नहीं किया, तो इनको लायबल ठहराना, इनको सफर कराना गलत है। आइए नीचे question number 3, security premium account cannot be utilised for making payment to the non promoter share holder. ध्यान से एकदम रीड करें एक बार स्क्रीन से, ये वाला पार्ट पढ़ लो कि अल्टीमेटली यही बोला गया कि सिक्योरिटी प्रीमियम अकाउंट का जो पैसा है it can be utilised for the payment of non promoter share holder. जो इंटरप्रिटेशन है एनसीएलटी का या रीजनल डायरेक्टर का इज नॉट करेक्ट। ध्यान से पढ़िए, क्वेश्चन भी आपके सामने है और आंसर भी, यानी ये तीन के बेसिस पे you can definitely get the conclusion. This is the question, this is the two pointers to be noted. Clear है एकदम? बढ़ा जाए आगे towards the next question. Selective reduction of share holder is not permissible. ये किसने बोला? ये एनसीएलटी ने बोला है और यही सबका आंसर एनसीएलटी दिए जा रहा है। तो एनसीएलटी क्या बोला? Selective reduction of share holder is not permissible. नीचे देखिए, एनसीएलटी बोला सिलेक्टिव रिडक्शन पॉसिबल है, कौन बोला नहीं है? पर कंडीशन क्या है कि जो भी उनको पैसा मिल रहा है वो फेयर वैल्यू पे मिले। अगर फेयर वैल्यू पे पैसा मिल रहा है तो सब कुछ ठीक है, selective reduction is possible, is permissible. तो एनसीएलटी ने जो बोला selective reduction of share capital is not permissible, ये पूरा फैक्ट ही गलत है। Am I clear to everyone? एकदम परफेक्ट। और इसी के साथ ये केस स्टडी भी खत्म होता है। सो अल्टीमेटली लास्ट क्वेश्चन जो है आप कवर कर लीजिएगा, जो मेजर पोर्शंस थे हमने डिस्कस कर लिया। तो अभी क्या करेंगे, वीडियो खत्म होने के बाद ये केस स्टडी जरूर से एक बार रीड करिएगा। मार्किंग एंड इंडेक्स पूरा डन है, आपको अलग से कुछ नहीं करना, बस एक बार ये केस स्टडी जरूर पढ़ लें। जाते जाते मैं लोगों से वापस कहना चाहूंगा कि एग्जाम के पहले अगर मुझे लगता है कुछ और आपको बताना है, डेफिनेटली हमारे चैनल में अपलोड हो जाएगा। जो हमारे रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं, आपको टाइम टाइम पे चीज़ें ऑलरेडी मिली हुई हैं पास्ट में, और अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ रेलेवेंट होगा जो आपको ज़रूरी है जानना, डेफिनेटली हमारी टीम आप तक पहुंचा देगी। वापस से बता दूं, ये सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, उसे ज़रूर एक्सट्रैक्ट कर लें, प्रिंट आउट निकाल लें, बिकॉज एग्जाम में उनको लेके ही जाया जाता है। Rest for our registered students, जितना क्लास में कवर कराया है, जितना नोट्स डेवलप कराया है, उतना सफिशिएंट होगा। टेंशन की कोई बात नहीं है। You people are definitely going to rock the examination. So आज की क्लास में बस इतना ही। इस वीडियो को बोलने का तो दरकार है नहीं, आप डेफिनेटली करेंगे। भारी मात्रा में अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, अलग-अलग ग्रुप्स में शेयर करें, इस डॉक्यूमेंट को शेयर करें ताकि सबको इसका बेनिफिट मिल जाए। तो आज की क्लास में बस इतना ही। This was CS Doctor Mohit Shaw signing off for the day. Take care and all the best.